अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, welcome to my channel Urdu novel world. अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगें तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें। शुक्रिया। चलिए novel शुरू करते हैं। novel का नाम है Ishq Ne Sanwara Hai। हया हया बेटा उठ जाओ, कब तक सोना ये अपने हया साहिबा आयशा बेगम ने हया से कहा, सोने भी देना मामा, संडे को भी सोने नहीं देती अब मुझे। हया बेटा अपने ही तो बोला था कि मुझे सुबह जल्दी उठा देना, आपको ही कहीं जाना था। ओ नौ ओ नो माना, आपने मुझे पहले क्यों नहीं जगाया, कब से तो जगा रही हूं लेकिन आप हैं कि उठने का नाम ही नहीं ले रही। खैर मामा मुझे शॉपिंग पर जाना है, अब मुझे बाजार ले जाएं। हया ने आयशा बेगम की तरफ देखकर कहा। नहीं बेटा, मैं आपके साथ नहीं चल सकती, आपके बाबा ने आज रात को आना है। आयशा बेगम ने मुख साहिब का जिक्र किया जो शहर से बाहर किसी काम के सिलसिले में गए हैं, तो मुझे घर पर बहुत काम है। अब ऐसा करें नूर के साथ चली जाएं। नूर हया की बेस्ट फ्रेंड है, ये दोनों स्कूल के ज़माने से एक दूसरे के साथ हैं और उन दोनों में एक दूसरे की जान बसती है, ये दोनों ही एक दूसरे के बहुत करीब हैं। ठीक है मामा, मैं नूर को कॉल करती हूँ, अगर वो फ्री ही तो मैं उसके साथ चली जाती हूँ। आयशा बेगम ठीक है बोल के बावर्ची खाने की तरफ चली गई, जहाँ वो खानसामा को नाश्ता बनाने का कहकर आई थी। हया ने नूर को कॉल की। नूर ने फोन उठाने पर सलाम किया और कहा कि खैरियत, आज जनाब को मेरी याद कैसे आ गई। हया ने सलाम का जवाब दिया और कहा, हम तो हर वक्त आपकी यादों में खोए रहते हैं और आप इस तरह कहकर हमारी मोहब्बत की तौहीन कर रही हैं। नूर उसकी बात पर मुस्कुराई और बोली, चुल्लू अब अपनी बकवास बंद करो और बताओ फोन किस लिए किया, अगर तुम फ्री हो तो मेरे घर आ जाओ, शाम को शॉपिंग पर जाना है। नूर ने सोचते हुए जवाब दिया, ठीक है मैं आ जाऊंगी। आयशा बेगम और मुख साहिब की दो बेटियां जिया और हया हैं। मुख साहिब का शुमार शहर के जाने माने बिजनेस मीनस बिजनेसमैन्स में होता है और Ayesha Begum house wife house wife है, जबकि सिद्दीकी साहिब के दो बच्चे नूर और फरहाद हैं। हया और जिया दोनों स्कूल टाइम से साथ हैं और उनके खानदानों के आपस में बहुत गहरे ताल्लुकात हैं। हया और नूर कॉलेज, जबकि जिया और फरहाद स्कूल के तलबा हैं। हया तैयार होकर अपने कमरे से बाहर निकली। सीढ़ियां उतरते ही इसे नूर घर में आती दिखाई दी और वो दोनों खुशी से चीखती चलाती हुई एक दूसरे से मिली। हया ने काले रंग की कैपरी और शर्ट पहन रखी थी, गिले में दोपट्टा बाल खोले हुए थे जो पूरे पुश्त पर बिखरे हुए थे। लाइट मेकअप और हाथ में सेल फोन और कानों में एयरफोन लगाए वो बहुत प्यारी लग रही थी। वो शुरू से ही मेकअप के मामले में बहुत सीरियस थे, जबकि नूर ने वाइट फराक के साथ लाल रंग का दुपट्टा सर पर वो रखा था और गिले में चादर लपेटी हुई थी। वो दोनों ही बहुत प्यारी लग रही थीं। वो दोनों गाड़ी में शॉपिंग मॉल की तरफ जा रहे थे। शाहजैन प्लीज आहिस्ता गाड़ी चलाओ, नहीं तो आइंदा मैं तुम्हारे साथ नहीं आऊंगा। शामीर ने कहा। ओ कम उन बरू जस्ट चल, ओ काम आन ब्रो जस्ट कच्चे नहीं होता, आप रिलैक्स दो और सुन सुनो शाहजैन, तुम्हें पता है कि मुझे ये सब नहीं पसंद। शामीर ने कहा। आजकल के जमाने में ऐसा कौन सा लड़का होगा भाई, अब भी ना अजीब हो।
शामीर और शाहजैन दाऊद खान और सकीना बेगम के दो बेटे हैं। शामीर अपने वालिद के साथ बिजनेस संभालता है, जबकि शाहजैन यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट है। दोनों भाई एक दूसरे के बिल्कुल मुतबादिल हैं। दोनों भाइयों का आपस में प्यार भी बहुत है। ओ यार नूर, मैं अपना मोबाइल शॉप शॉप में भूल गई हूँ, वो लेकर आती हूँ, जिया ने नूर से कहा। ठीक है तुम जाओ, मैं बाहर इंतजार कर रही हूँ। नूर के एक हाथ में शॉपिंग बैग्स और दूसरे हाथ में जूस जो वो पीते हुए बाहर की जानिब बढ़ रही थी, तभी वो किसी से टकराई और उसके हाथ से शॉपिंग बैग्स गिर गए और जूस भी सामने वाले पर सारा गिर गया। तुम पागल अंधी हो क्या, देख के नहीं चल सकती, मेरी सारी शर्ट खराब कर दी, आंखें हैं या बटन, वो इसकी बेइज्जती किए जा रहा था। नूर ने एक नज़र इसे देखा और कहा, ओल्सन मिस्टर ओलिसन एमा, सारी गलती आपकी है, आपका ही सारा ध्यान फोन की तरफ था और आप मुझे ब्लेम कर रहे हैं, और रही बात पागल आ अंधी होने की तो आपका अपने बारे में क्या ख्याल है। शाहजैन तो बस नूरे की तरफ देखता ही जा रहा था जो इसे बातें सुनाती चली जा रही थी। ओ हेलो, आंखें फाड़ के क्यों देखे जा रहे हूं, कभी लड़की नहीं देखी क्या? नूर गुस्से में थी। इतने मैं हया भी वहां आई और नूर से पूछा क्या हुआ। नूर इसे बताने लगी तो शामीर भी वहां आया और शाहजैन को देखा जो किसी और दुनिया में गुम था। जब शामीर ने इसके कंधे पर हाथ रखा तो वो अपनी दुनिया में वापस आया और बोला, आपने मुझसे कुछ कहा भाई? शामीर ने कहा, जी क्या कर रहे तुम्हें, मैंने बाबा के लिए गिफ्ट सिलेक्ट करने भेजा था और एक पागल मुझसे टकरा गई। जब नूर ने सुना तो कि एक के पागल अब हैं और मैं नहीं, अब मुझसे टकरी हैं, और वो दोनों फिर से लड़ने लगे। शामीर ने नूर से कहा, मैं इसकी तरफ से अब से माजरत ख्वाह हूं। ज़ैन बोला, भाई। शामीर ने कहा, तुम चुप रहो, मैं बात कर रहा हूं ना। हया की नज़र जैसे ही शामीर हर पड़ी तो इसे अपना दिल शामीर की नीली आंखों में डूबता हुआ महसूस हुआ और उसने इस ख्याल को दिल से निकाला और वो दोनों हया और शामीर उन दोनों को बहुत मुश्किल से एक दूसरे से छिड़वाते हुए दूर ले गए। भाई रिक्शा रोकें, जल्दी करें, नूर ने वापसी पर घर की तरफ जाते हुए रिक्शा ड्राइवर से कहा। अब क्या हो गया है नूर, एक तो पहले तुमने इतना तमाशा किया है और अब फिर रुकने का बोल रही हो, क्या मसला है? हया चढ़कर बोली तो नूर ने मासूमियत से आंखें घुमाते हुए बोला, हया वो देखो सामने गोल गप्पे वाला बच्चा कितना क्यूट है, मुझे वहां से गोल गप्पे खाने हैं। नूर तुम बच्ची तो नहीं हो जो इस तरह की हरकतें कर रही हो, चुप करके घर चलू, पहले ही बहुत देर हो चुकी है। नूर के बहुत जिद करने पर हया मान गई थी और फिर नूर ने इसे कहा था कि देखो हया रात का वक्त है, इसने भी तो घर जाना होगा और उससे कोई कुछ नहीं खरीद रहा, वो काफी मायूस भी दुख रहा और वैसे भी गोल गप्पे के ही बना में कहीं नहीं जाने वाली, वो जो कहती थी वो करती थी। तो हया चुप करके इसके साथ चली गई। नूर और हया दोनों ने गोल गप्पे के नूर ने बच्चे से बहुत सी बातें भी की और वो दोनों वापस रिक्शा में आ गईं और ड्राइवर को चलने का कहा। रिक्शा में बैठे नूर को ख्याल आया कि अगर उसके पास बहुत सारे पैसे होते तो वो इस बच्चे और उसके जैसे बहुत से बच्चों के लिए बहुत कुछ करती। हम बड़े बड़े रेस्टोरेंट्स में तो बहुत जाते हैं मगर हमने ऐसे लोगों का कभी नहीं सोचा। ख्वाहिशें तो सबकी होती हैं, अमीर हो या गरीब, ऐसे लोगों से ज़रूर कुछ ना कुछ लें जो वक्त और हालात से मजबूर हों, क्योंकि ये लोग भीख नहीं मांगते।
खान विलास खान आज सकीना बेगम और खान साहिब की शादी की सालगिरह की तकरीब अपने उरूज पर थी और सारे इंतजामात बहुत शानदार करवाए गए थे, जो कि शामीर ने अपनी जेर निगरानी करवाए थे। शामीर और शाहजैन दोनों ही अपने माँ बाप से बहुत प्यार करते। बड़ा भाई होने की वजह से घर की ज्यादातर जिम्मेदारियां शामीर ही संभालता था और वो काफी समझदार भी था, जबकि शाहजैन अपना ज्यादातर वक्त दोस्तों और इस किस्म की अयाशियों में वक्फ कर देता। सकीना बेगम जो कि खुद मुल्क के बेहतरीन डिजाइनर्स में से एक हैं, उन्होंने अपना डिजाइन करदा लिबास जेब तन कर रखा था। वो बहुत कीमती था, जिस पर से देखने वालों की नजरें नहीं हट रही थी। केक काटते वक्त सब साथ थे। मामा बाबा एनिवर्सरी शामीर और जैन दोनों ने कहा और अपने वालिदैन को बहुत सी दुआएं भी दी। शाहजैन ने अपनी मामा की तारीफ करने में कोई कसर न छोड़ी थी और मस्के लगाने में तो वो वैसे भी माहिर था। इसने वाइट शर्ट के साथ ब्लैक जीन्स पहन रखी थी, जबकि शामीर ने वाइट कलर का कुर्ता पाजामा और दोनों भाई बहुत ही हैंडसम लग रहे थे। बहुत से लोगों ने उनकी तारीफ भी की, जिनमें लड़कियां भी शामिल थीं। अभी वो सब बातों में मसरूफ थे कि शाहजैन के फोन पर किसी की कॉल आने लगी और वो कॉल सुनते हुए साइड पर गया। फोन किसी लड़की का था। यस बेबी, यस बेबी, तुम्हें कहा तो था कि आज नहीं आ सकता, मसरूफ हूँ मामा बाबा की वेडिंग एनिवर्सरी में। और फिर इससे थोड़ी देर बात करने के बाद इसने कॉल काट दी। इसकी बहुत सी गर्लफ्रेंड्स थी, हर रोज कोई ना कोई नाराज हो जाती और कितनी लड़कियों से तो वो शादी के वादे भी कर चुका था। अभी कॉल सुनकर वापस मुड़ा है था कि इसकी वेटर के साथ जोरदार टक्कर हुई और सारी ड्रिंक्स इसके कपड़ों पर गिर गई और वो वेटर पर बुरी तरह से चलाने लगा और एक थप्पड़ भी इसे लगा दिया। वेटर चारा इसे जवाबा सॉरी बोलता रहा, इसने ना सुनी और इसे बातें सुनाने लगा, जिससे बहुत से लोग उनकी तरफ मुतवज्जे हो गए, जिनमें से एक मुख साहिब भी थे। शामीर साहिब भी वहां आया तो सब देखकर वेटर को वहां से जाने का बोला और शाहजैन को समझाते हुए बोला, तुम्हें कितनी बार समझाया है, अपने गुस्से को कंट्रोल में रखा करो, आराम से भी तो बात कर सकते थे तुम। अगर वो तुम्हारे लिए काम करते हैं, इसका यह मतलब नहीं तुम उनके साथ ऐसा सलूक करोगे। वाकई अमीरी गरीबी तो अल्लाह के हाथ में है, आज हमारा वक्त अच्छा तो कल बुरा भी आ सकता है, वो जिसे चाहे दे जिसे ना दे, कल को हम भी इस मकाम पर हो सकते जहां वो वेटर है। अपने से कम तर लोगों को भी अपने जैसा समझे, उन्हें ये एहसास ना दिलाएं कि वो किसी सूरत अब से कम है, क्योंकि वक्त का किसको पता कि कब बदल जाए। गरीबों का बहुत ख्याल रखें, क्योंकि गरीब को अमीर होते हुए जमाने लग जाते हैं, लेकिन अमीर को गरीब होने में देर नहीं लगती। शाहजैन गुस्से में अपने कमरे की तरफ आ गया और सोचने लगा, आज का दिन ही खराब है, पहले वो पागल लड़की और अब ये वेटर। फिर लड़की से इसके जहन में ख्याल आया कि वो इसको कितना कुछ बोल गई और वो न जाने क्यों चुप रहा।
हया और नूर दोनों आजकल अपने इम्तिहानात की तैयारी में मसरूफ़ थीं। फरहाद प्लीज़ जाओ ये नोटिस कॉप करवा के ले आओ, फिर चाहे जो मर्जी करते रहना, मैंने पेपर की तैयारी करनी है, नूर ने फरहाद से कहा जो कब से मोबाइल पर गेम खेलने में मसरूफ़ था। यार नूर प्लीज़ तंग ना करो, मुझे गेम खेलने दो। फरहाद ने कहा मामा देखें ना ये कब से मुझे तंग कर रहा है, अगर अब फरहाद तुम ना गए तो मैं खुद चली जाऊंगी और फिर बाबा तुम्हें बताएंगे। नूर ने खफगी से कहा अच्छा अब ज्यादा ड्रामे करने की जरूरत नहीं है कि मैं खुद चली जाऊंगी। आई बड़ी पैसे लाओ और ज्यादा लाना, मैं फ्री में नहीं जा रहा। वो नूर को चिढ़ाते हुए बोला ठीक है, कहते हुए नूर अपने कमरे से नोटिस और पैसे लाने चली गई। हया आप यार अब कहीं जा रही हैं? जिया ने हया से मासूमियत से पूछा तो हया ने कहा कि मुझे नूर के घर जाना है, पेपर की तैयारी में वो एक तो मेरे नोटिस भी ले गई है, अब मैं नोटिस के बगैर घर पे पढ़ भी नहीं सकती। इसे कहा भी था कि भिजवा दे पर इसे कहा याद रहता है। नूर की बच्ची हया ने गुस्से से कहा अच्छा ठीक है हया आपी मैं भी चिल्लूंगी साथ, वैसे भी मैं घर पर बहुत बोर हो रही हूँ। जिया तुम्हारा क्या काम वहां, आपी प्लीज ले चली ना। ठीक है तुम तैयार हो जाओ फिर चलते हैं, मामा से ही पूछ लो। मामा मामा कहाँ है? अब जिया आयशा बेगम को आवाजें देती हुई लाउनच में दाखिल हुई जहां वो बैठी हुई थीं। क्या हुआ बेटा, क्यों शोर मचाया हुआ है? मामा मैं हया आपी के साथ नूर आपी के घर जा रही हूं, तुम वहां जाके क्या करोगी बेटा, घर बैठो अपनी पढ़ाई पर ध्यान दो, दिन बदन निकम्मी होती जा रही हो, प्लीज प्लीज मामा जाने दें। जिया के बहुत इल्तिजा करने पर आयशा बेगम रजामंद हो गईं और उसको हया के साथ जाने की इजाजत दे दी। शामीर ना सकीना बेगम को मुखातिब करते हुए कहा मामा मैं आज रात थोड़ा लेट घर आऊंगा, फ्रेंड्स के साथ बाहर डिनर डिनर का प्लान है। सकीना बेगम बोली ओके बेटा ओके बेटे जाओ एंजॉय और dinner and take care of yourself. Okay मामा अल्लाह हाफिज, शामीर बोला और बाहर को जानिब चल दिया। जिया और हया नूर के घर पहुंची तो हयात बेगम उनको टीवी लाउनच में बैठे टीवी देखते हुए नजर आए। दोनों ने उनको सलाम किया, उनसे कुछ बातें की और नूर के बारे में पूछा तो हयात बेगम ने बताया कि वो ऊपर अपने कमरे में मैं पढ़ रही है। तो वो दोनों सीढ़ियां चढ़ते हुए नूर के कमरे की तरफ जाने लगे। अस्सलाम अलैकुम, नूर ने जिया और हया दोनों को देखते हुए बोला और उठकर हया के गिले लग गई और जिया से भी खुश दिली से मिली। इतनी देर में मुलाजमा चाय के साथ लवाजमात लिए नूर के कमरे में दाखिल हुई और उन को पेश किए। फरहाद जब कमरे में दाखिल हुआ तो हया और जिया को देखकर इसे एक अजीब सी खुशी हुई। इसने दोनों को सलाम किया और नूर को इसके नोटिस दिए। जिया जो कि अपने मुंह में बिस्कुट डालने ही लगी थी कि फरहाद ने इसके हाथ से बिस्कुट उचक लिया और खुद खाने लगा, जिसकी वजह से जिया को बहुत अरसा आया और वो दोनों लड़ने लगे। हया और जिया नूर इन दोनों को देखते हुए मुस्कुराने लगे और फिर अपनी पढ़ाई में मसरूफ हो गईं। रात के खाने के बाद जब हया ने घर जाने का बोला तो फरहाद और नूर उन्हें गाड़ी में घर छोड़ने के लिए चले गए। अभी वो लोग रास्ते में थे कि जिया ने आइसक्रीम खाने की जिद शुरू कर दी, जिस पर हया बोली अभी तो इतना कुछ खाया है, अब घर चल्लू। जिया जिद करने लगी तो नूर भी।
जिया के साथ मिल गई और फरहाद जो कब से उनकी बातें सुन रहा था, आखिर इसको गाड़ी आइसक्रीम पार्लर की तरफ ले जानी पड़ी। जिया जो कि सबसे आखिर में अंदर की जानिब बढ़ रही थी तो कुछ आवारा लड़के इसके लिबास जो कि ब्लैक जीन्स के साथ पीले रंग की स्लीवलेस शर्ट पहने उबाल खोले हुए थे को देखकर आवाजें कसने लगे और बेहुदा जुमले बोलने लगे। हया उनको इग्नोर करती आगे बढ़ने लगी ही थी कि उनमें से एक ने इसकी कलाई थाम ली और अपनी जानिब खींचा। हया ने जूं ही इसे मारने के लिए अपना हाथ उठाया तो इस लड़के ने इसका वो हाथ भी थाम लिया और उसके साथ बदतमीजी करने लगा। शामीर जो कि अपने दोस्तों के साथ वहां आया था और गाड़ी पार्क करके वापस आने लगा तो इसने हया को इन लड़कों के साथ उलझते देखा तो अपने और हया का हाथ लड़के से छुआ कर इसे मारने लगा, जिसकी वजह से बाकी लड़के डर कर भाग गए। तो शामीर हया की तरफ मुतवज्जे हुआ जो एक तरफ खड़ी सब देख रही थी। शामीर हया से मुखातिब हुआ और बोला कि अगर आपको अपनी इज्जत का ख्याल नहीं है तो कम अज कम अपने माँ बाप की इज्जत का ही ख्याल कर लें। अगर आप सड़कों पर अकेले इस तरह के कपड़े पहन कर निकलें गी तो लोग ऐसे गंदे लोग तो ऐसा ही करेंगे। आपने मुझे इन लड़कों से बचाया, इसके लिए आपका शुक्रिया। और रही बात मेरी ड्रेसिंग का, तो आपको कोई हक नहीं कि आप इस पर तबसरे करें और अपनी चीप चीप सोच अपने तक महदूद रखें। ये कहकर वो अंदर की तरफ बढ़ गई। शामीर सोचने लगा कि ऐसी भी लड़कियां होती हैं जिनको अपनी इज्जत की जरा परवाह नहीं। अल्लाह हिदायत दे, आमीन सुम आमीन, इसने दिल में कहा। हर लड़की हर औरत अपनी हिफाजत की जिम्मेदार खुद है। आज कुछ मर्द मर्द नहीं रहे, औरत को खुद को छुपाकर इस शख्स के लिए रखना चाहिए जिसकी वो अमानत है। बहनों, बात यह है कि आपका पर्दा लाजमी है। मेरी कोई आपके हुकूक दबाने की कोशिश नहीं कर रही, मगर आपका हक नहीं है कि आप बड़िए पर्दा घूमें। और बात जाती है कि दिल में पर्दो होना चाहिए, तो एक बात हजरत फातिमा अल-ज़ोहरा आर ऐसे तो आपकी नजरें और दिल पाक नहीं। कम अज कम हमें इतना पर्दा तो करना चाहिए कि हमारा जिस्म नुमाया ना हो। अल्लाह हर बहन माँ बेटी बीवी की हिफाजत करे, आमीन सुम आमीन। अब बात आती है मर्दों की, तो उन्हें चाहिए कि औरत की इज्जत करें, इसे इज्जत की निगाह से देखें। आज वो किसी की बहन बेटी की इज्जत करेंगे तो कल को उनकी बहन बेटी भी महफूज होगी। अगर आज हम किसी की बहन बेटी बीवी माँ को गंदी नज़र से देखेंगे तो कल को कोई हमारे बहन बेटी माँ बीवी के साथ भी वही करेगा, क्योंकि ये दुनिया मुकाफात अमल है। अल्लाह हर लड़की को महफूज रखे और हम सबको हिदायत के रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमाए, आमीन सुम आमीन। नूर और हया पिछले कुछ दिनों से अपने इम्तिहानात की तैयारी में मसरूफ थी। दोनों ने ही मेहनत तो बहुत की थी। आज उनका आखिरी पेपर था, इम्तिहान खत्म हो चुके थे। इम्तिहानात के बाद काफ़ी दिनों से वो एक दूसरे से नहीं मिली थी। नूर बैठकर यही सोच रही थी कि इसका फ़ोन बजने लगा। इसने फ़ोन उठाया और मुस्कुराते हुए कॉल उठाई। आज तो बड़े बड़े लोगों का फ़ोन आया है, कैसे याद कर लिया हम गरीबों को, नूर ने कहा। तो हया बोली कि तुम्हें तो पता है पप्पी पुर्स की वजह से कितना बुरा हाल था मेरा, जब से ख़त्म हुए हैं मैं तो मज़े से सोती हूँ, खूब नींदें पूरी कि मैंने। तुम बताओ नूर, तुम कहाँ गुम हो? मैंने कुकिंग सीखी उन दिनों में मामा से। अरे वाह भाई, फिर तो हमें भी कुछ बना के खिलाओ।
ज़रूर। नूर ने कहा, तुम आज शाम को आ जाओ घर, हाँ मैं वैसे भी आ ही रही थी तो तुम्हें बताने के लिए फ़ोन किया था, शाम को कहीं चलते हैं डिनर पर, जिया ने भी ज़िद की हुई है। ओके तुम आ जाओ तो फिर देखते हैं। नूर, हया और जिया नूर के कमरे में बैठे बातें कर रहे थे। नूर आपी जब से पेपर्स खत्म हुए आप लोगों के तब से हया आपी से ट्रीट लेने का सोच रही और अब से भी ट्रीट कस खुशी में वो दोनों एक साथ बोलें तो जिया ने किया पेपर्स खत्म होने की खुशी। नूर ने कहा, तुम दुआ करो हमारे अच्छे नंबर्स ए तो ज़रूर ट्रीट मिलेगी, मुझे अभी चाहिए। जिया ने ज़िद की। जाना तो उन्होंने वैसे ही था डिनर पे तो जिया की ज़िद पर मान गईं और कहा कि ठीक है भाई चलते हैं। कही जिया बहुत खुश हुई और दोनों को दुआएं दी कि आपके मार्क्स बहुत अच्छे आए। वो दोनों इसे देखकर हंसने लगी। हयात बेगम फरहाद के साथ अपने किसी रिश्तेदार के घर गई हुई थी, जिसकी वजह से घर में गाड़ी ना थी और दूसरी गाड़ी सिद्दीकी साहिब के गए थे। अब वो लोग टैक्सी पर गए थे। वो शहर के किसी अच्छे रेस्टोरेंट में बैठ के खाना खाने में मसरूफ थे। नूर ने काले रंग की कमीज के साथ सफ़ेद शलवार और सफ़ेद दुपट्टा सर पर और गिले में काली चादर पहन रखी थी। हया ने ब्लैक जीन्स के साथ मारोन रंग का नेट का शॉर्ट फराक पहन रखा था। हया दूधिया रंगत की हामिल थी। जिया भी बहुत प्यारी लग रही थी। शाहजैन जो कि कब से नूर को घूरे जा रहा था, नूर इस बात से नावाकिफ थी। तभी सकीना बेगम की नज़र हया पर पड़ी और वो अपनी टेबल से उठकर हया के पास गई और इसे मुखातिब किया। हया उन्हें देखकर खुश हुई और उनसे कहा कि आप यहाँ, तो उन्होंने बताया कि वो अपनी फैमिली के साथ यहाँ आए हैं। हया अपने कपड़े उन्हीं से डिज़ाइन करवाती थी और उन्हें वो अच्छे से जानती थी, वो एक अच्छी औरत थी। नूर और जिया भी उनसे मिली। शाहजैन जो कब से उन्हें ही देख रहा था, ये सब देखकर हैरान था। सकीना बेगम ने हया से कहा, आओ मैं तुम्हें अपनी फैमिली से मिलवाती हूँ, साथ डिनर करते हैं। हया ने कहा कि डिनर तो हम कर चुके हैं, पर आपकी फैमिली से ज़रूर मिलेंगे। वो सब उनके साथ उनकी टेबल की तरफ गए जहां खान साहिब और शामीर दोनों बातों में मसरूफ थे, जबकि शाहजैन उनको आता देख अपने मोबाइल में लग गया था। हया ये शामीर और शाहजैन हैं, मेरे बेटे हैं और मैं उनका शौहर, खान साहिब ने कहा तो वो हंसने लगे। हया ने सबको सलाम किया, नूर और जिया ने भी, जबकि हया और नूर दोनों ही उनको देखकर हैरान जरूर हुई मगर जाहिर ना होने दिया। शाहजैन जो नूर को घूरे जा रहा था, जिस पर नूर को बहुत गुस्सा आ रहा था, जबकि शामीर को भी हया को देखकर शदीद गुस्सा आया मगर इसने नज़रअंदाज किया। हया जो कि सकीना बेगम से बातों में मसरूफ थी, जब नूर से बर्दाश्त न हुआ तो उसने हया को कहा, हया मेरे ख्याल से हमें काफ़ी देर हो चुकी है, अब हमें घर चलना चाहिए, हमारे पास गाड़ी भी नहीं है। तो सकीना बेगम बोली, कोई बात नहीं शाहजैन, अशामीर में से कोई आपको छोड़ देगा।
नूर ने जो कि पहले ही शाहजैन पर बहुत गुस्सा थी कहा कि हम टैक्सी में चले जाएंगे आंटी, कोई मसला नहीं। तो खान साहिब बोले कि रात को आप लोगों का ऐसे अकेले जाना ठीक नहीं। तभी शामीर वहां से उठकर बाहर की जानिब जाने लगा, ये कहकर कि इसने किसी को इम्पोर्टेंट कॉल करनी है। हया ने एक नज़र इसे देखा, इसकी नज़र शामीर से मिली और वो बाहर की जानिब चला गया। सकीना बेगम और खान साहिब को खुदा हाफिज बोलकर वो सब बाहर की जानिब बढ़ दिए। शाहजैन जो कि गाड़ी में उनका इंतजार कर रहा था। हया तुम कह नहीं सकती थी कि हम खुद चले जाएंगे, अब इस पागल के साथ जाना पड़ेगा, कब से घूर रहा था जैसे पहले कभी लड़की ना देखी हो। मेरा तो दिल कर रहा था सुना दूं, फिर तुम्हें देखकर चुप रही, अब आगे गाड़ी में भी इसको झेलना पड़ेगा। जिया जो उनकी बातें सुनकर हैरान थी और इसे नींद भी बहुत आई थी, इस बेचारी को तो ट्रीट महंगी पड़ गई थी। जिया आगे शाहजैन के साथ बैठी थी जबकि हया और नूर पीछे। कौन सी क्लास में हो, शाह ने जिया से पूछा, इसने बताया और इस तरह वो दोनों बातें करने लगे। नूर और हया दोनों सारा रास्ता खामोश रही। हया तो रास्ता में ना चाहते हुए भी शाहजैन को सोचने लगी कि कैसा लड़का है। नूर ने इस दिन इसे इतनी सुनाई थी फिर भी इसे घूर रहा था। आज इन दोनों का रिजल्ट था और हया भी नूर के घर पर आई हुई थी। वो दोनों ही अपने लिए दुआओं में मसरूफ थी। नूर तो पता नहीं कौन कौन सी दुआएं पढ़ रही थी और फरहाद नूर को चिढ़ा रहा था कि अब कुछ नहीं होने वाला, तुम दोनों ने पहले पढ़ लिया होता तो आज इतनी दुआओं की जरूरत न पड़ती। वो दोनों ही अच्छे नंबरों से पास हुई थी और बहुत खुश भी थीं। कुछ दिनों बाद दोनों ने एक ही यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया था। आज उनका पहला दिन था यूनिवर्सिटी में। नूर ने कहा था कि वो फरहाद के, के साथ जाएगी और जाते हुए हया को भी ले लेंगे। नूर बहुत कंफ्यूज थे जबकि इसके बरक्स हया बहुत अल्फाक्साटेड एक्साइटेड थी। वो दोनों यवनी के गेट से अंदर दाखिल हो रही थी कि नूर को सामने शाहजैन नजर आया जो अपने दोस्तों के साथ खड़ा बातों में मसरूफ था। नूर ने हया को कहा यह भी यहाँ है। हया देखूं, एक तो ये पागल पीछे ही पड़ गया है, जहां जाओ वही नजर आता है, अगर मुझे पता होता तो मैं यहाँ एडमिशन ना लेती। नूर हमने पढ़ना है यहाँ और उसने भी, और अब तुम कॉम्प्रोमाइज करो प्लीज और इसे इग्नोर करो। नूर और हया एक ही क्लास में थीं और अब उनके और दोस्त भी बन गई थीं। वो कैंटीन पर बैठे बातों में मसरूफ थे जिसमें उनकी दो नई दोस्त हिरा और इज़्ज़े भी थीं। वो चारों बातों में मसरूफ थीं। तभी नूर के फोन पर कॉल आई और वो कॉल सुनने के लिए साइड पर गई। अभी वो फोन पे किसी से बातों में मसरूफ थी कि शाहजैन की नज़र इस पर पड़ी। इसने इसको देखते ही कहा कि ये यहाँ कैसे, ना चाहते हुए भी वो नूर के पास आया और जोर से बोला हेलो, जिस पर नूर डर गई और इसे कहा तुम तुम पागल हो क्या, जहां जाती हो वहां आ जाते हो। ओ हेलो, ज्यादा ओवर होने की जरूरत नहीं, मैं यहाँ पहले से पढ़ता हूँ, तुम आई हो यहाँ, ये मेरी यवनी है, क्यों तुमने बनवाई थी क्या? नूर ने कहा अब जाओ यहाँ से। तभी शाहजैन ने इसकी कलाई पकड़ी और कहने लगा समझती क्या हो खुद को, तुम जो सुनाओगी मैं सुनता रहूंगा। नूर जिसको उसकी इस हरकत पे शदीद गुस्सा था, इसने एक नज़र शाहजैन को देखा और उसके मुंह पर एक जोरदार थप्पड़ लगाया जिसको अर्द गिर्द मौजूद कुछ लोगों ने भी देखा था। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई, तुमने मेरा हाथ पकड़ा, आइंदा के बाद तुम मेरे अर्द गिर्द नजर ना आओ वरना मेरा रवैया इससे भी बुरा होगा। नूर की आंखें नम थीं, वो रोने लगी और वहां से चली गई। शाहजैन चुप था। आज फिर वो इसे बहुत कुछ सुना गई थी और तो और थप्पड़ भी, जो कभी किसी की ना सुनता था, आज ये सब कैसे। वो गुस्से में गाड़ी में घर की जानिब लिए जा रहा था। बदला तो मैं तुमसे जरूर लूंगा इस थप्पड़ का, ना जाने वो क्या सोच रहा था। अब कब से रोए जा रही हो, क्या हुआ है, कुछ बताऊंगी भी हया, जो कि नूर को देखकर काफी परेशान थी और नूर भी बस रोए जा रही थी। मुझे घर जाना है हया, घर चल्लू प्लीज। नूर लेकिन हमें तो फरहाद लेने आएगा, लेकिन वीकुन कुछ नहीं, बस अब तुम घर चल्लू, हम टैक्सी करवा लेते हैं। हिरा और इज़े भी हैरान थी कि अचानक इसे क्या हो गया है। इज़े ने कहा नूर ठीक कह रही है, तुम लोग चले जाओ घर। वो दोनों टैक्सी में घर की तरफ रवाना थी। नूर ने हया को सब बताया और वो हैरान हुई। थप्पड़ भी लगा आई हो और रो भी रही नूर, तुम भी यार। हया इसने मेरा हाथ कैसे पकड़ा? नूर तो अभी वही सोच सोच के हलकान हुए जा रही थी। इसको इस तरह किसी लड़के का इसका हाथ पकड़ना बिल्कुल अच्छा नहीं लगा था। नूर यार हाथ ही पकड़ा था, खा थोड़ी ना गया था तुम्हें, अच्छा अब रिलैक्स। वो दोनों घर पहुंच चुकी थी लंच करने के। हया को भी फरहाद उसके घर छोड़ आया था। मगरिब की नमाज पढ़ के वो बैठी थी। नूर नमाज नहीं छोड़ती थी और कुरान भी पढ़ती थी। हया को भी वो अक्सर कहती थी कि नमाज पढ़ा करो, वो जवाबा इसे कहती थी कि पढ़ लूंगी। नूर अभी पूरी जिंदगी पड़ी है। इसके फोन पर किसी नंबर से मैसेज आया, सारी। नूर ने जवाब ना दिया तो कुछ देर बाद फिर मैसेज आया और फिर कॉल आई। नूर ने कॉल उठाई तो सलाम करने के बाद पूछा कौन? शाहजैन। नूर तो इसका नाम सुनते ही हैरान हुई। नूर प्लीज कॉल मत काटना, मैं तुमसे मुआफ़ी मांगता हूँ, सॉरी यार, मैं जानता हूँ मैंने बहुत गलत किया, मुझे इस तरह तुम्हारा हाथ नहीं पकड़ना चाहिए था। नूर ने इसकी बात सुनकर कॉल काट दी। थोड़ी देर कुछ सोचने के बाद इसने शाहजैन को इट्स ओके लिखकर भेजा और फोन रखकर नीचे चली गई। आज नूर और हया का यूनिवर्सिटी में दूसरा दिन था। वो दोनों लेक्चर लेकर अभी ग्राउंड में आकर बैठे थीं कि उन्हें शाहजैन अपनी तरफ आता हुआ दिखाई दिया। नूर ने इसे देखकर बुरा सा मुंह बनाया। हाई गर्ल्स व्हाट्स अप? हया ने जवाब दिया कुछ नहीं, जबकि नूर चुप रही तो शाहजैन बोला कि अभी तक नाराज हो मुझसे? नूर प्लीज यार सॉरी, मैं शर्मिंदा हूं, मैंने जान बूझ कर तुम्हारा हाथ नहीं पकड़ा था। तो नूर बोली नहीं मैं अब से नाराज नहीं हूं, मैं कैसे यकीन कर लूं कि तुम नाराज नहीं? हाँ अगर तुम मुझसे दोस्ती कर लो तो मुझे आ जाएगा यकीन। नूर उसकी तरफ देखने लगी और बोली कि मैं लड़कों से दोस्ती नहीं करती, मैंने आपको मुआफ कर दिया है, इसका मतलब ये नहीं कि मैं अब से दोस्ती कर लो, आपको यकीन करना है करे, नहीं करना ना करे। ये कहते हुए नूर वहां से उठकर चली गई।
जबकि हया ने शाहजैन को नूर की तरफ से सॉरी बोला और फिर थोड़ी बातें करने के बाद वो भी नूर के पास चली गई। आज हया खुद गाड़ी ड्राइव करके यूनिवर्सिटी आई थी। गाड़ी चिल्लाना वो फरहाद से सीखी थी। नूर फरहाद के साथ यवनी आई थी और वापस इसने हया के साथ जाना था। वो लोग रास्ते में थे कि उनकी गाड़ी खराब हो गई। ओ शिट यार, अब इसको क्या हो गया है, हया चढ़कर बोली, जबकि नूर गाड़ी खराब होने की वजह से बहुत परेशान हो गई। हया तुम हमेशा खराब चीजें ही क्यों चलाती हो, ये लो फोन मेरा और तुम फरहाद को कॉल करो, मैं तब तक बाहर देखती हूँ शायद कोई मदद मिल जाए। नूर गाड़ी से बाहर रोड पे खड़े उधर उधर देख रही थी। हया जो के गाड़ी में बैठे फरहाद को कॉल कर रही थी, फरहाद का नंबर बसी जा रहा था। नूर को वहां खड़े पंद्रह मिनट हो गए थे, तभी एक गाड़ी इसके करीब आकर रुकी जो कि शामीर की थी। शामीर ने गाड़ी का शीशा नीचे किया और अंदर बैठे ही हो छा एनी प्रॉब्लम मिस। तो नूर ने कहा अरे शामीर साहिब अब तो शामीर ने कहा कि हाँ मैं यहाँ किसी काम से आया था, रास्ता में आपको यहाँ यूं खड़ा देखा तो रुक गया, वो हम यवनी से घर जा रहे थे कि गाड़ी खराब हो गई। शामीर गाड़ी से बाहर निकला और उनकी गाड़ी चेक करने लगा। हया गाड़ी में बैठे सब देख रही थी और सोच रही थी कि नूर की बच्ची को भी यही मिला था हेल्प के लिए। पांच मिनट बाद शामीर बोला कि मुझे लगता है ये मैकेनिक से ठीक होगी, अब गाड़ी लॉक कर दें और अगर आप मुनासिब समझी तो मैं आपको ड्रॉप कर देता हूं। नूर सोचने लगी और फिर शामीर के साथ चलने में राजी हो गई क्योंकि इस वक्त इसे आसपास घर जाने का कोई दूसरा रास्ता नहीं दुख रहा था। अब यहाँ रुकी मैं अपनी दोस्त को भी ले आऊं। ओके ठीक है, मैं आपका इंतजार कर रहा हूँ। हया जो कब से अपने फोन में लगी शामीर को इग्नोर कर रही थी और नूर को गुस्से भरी नजरों से देख रही थी। नूर उसके पास आई और इसे सब बताया। यार नूर तुम पागल हो जो ऐसे ही किसी राह चलते के साथ जाने को तैयार हो गई हो। हया पागल में नहीं तुम हो गई हो, वो तुम्हारी उन डिजाइनर आंटी का बेटा है और शक्ल से भी शरीफ लग रहा है, तुम्हारी फैमिली तो जानती है उन लोगों को और वैसे भी इनके बाबा भी तुम्हारे बाबा के अच्छे दोस्त हैं। अब तुम चुप करके चिल्लू वरना सारा दिन यही बैठी रहो। नूर का लेक्चर सुनकर हया उसके साथ चल दी। वो दोनों जाकर पिछली सीट पर बैठ गईं। शामीर ने एक नजर हया को देखा और ड्राइव करने लगा। हया ने आज भी टाइट जीन्स के साथ स्लीवलेस शर्ट पहन रखी थी। शामीर उसके कपड़ों को देखकर दिल में सोचने लगा कि ऐसी लड़कियों को समझाने का कोई फायदा नहीं, अपने जिस्म की नुमाइश करने को ये फैशन का नाम देती है। जबकि नूर को दिल ही दिल में से सराहा था जिसने हमेशा की तरह शलवार कमीज के साथ दोपट्टा और गिले में हमेशा की चादर लपेटी हुई थी। शामीर ने नूर से रास्ता पूछा तो वो रास्ता बताने लगी, जबकि हया बाहर दौड़ते मनाजिर को देखने लगी। गाड़ी नूर के घर के सामने आ रुकी तो हया जल्दी से अपना सामान संभालते हुए अंदर की जानिब चली गई, जबकि नूर ने शामीर का शुक्रिया अदा किया और उसको अंदर आकर चाय पीने की पेशकश की, जो कि शामीर ने फिर कभी आने का कहकर टाल दी और गाड़ी जन से भगा कर ले गया।
नूर ने अंदर आकर हया को खूब सुनाई और कहा कि हया ऐसे करते हैं, इसने हमारी इतनी मदद की और तुमने इसका शुक्रिया तक अदा करना मुनासिब नहीं समझा। मैंने इससे मदद करने का नहीं कहा था, तुमने कहा था और शुक्रिया भी तुमने अदा कर दिया। मुझे कोई जरूरत नहीं है ऐसे लोगों के मुंह लगने की, ठीक है जो मर्जी करो मेरी बिला से। नूर उसके इस रवैया पर हैरान थी। थोड़ी देर बाद हया को फरहाद घर छोड़ आया था। फरहाद जैसे नूर का भाई था वैसे ही हया का भी। इसने कभी हया को अपनी बहन से कम नहीं समझा था। शामीर खान साहिब और सकीना बेगम रात का खाना खा रहे थे, तभी शाहजैन हुआ और अपने कमरे की तरफ जाने लगा। खान साहिब ने इसको अपनी तरफ बुलाया। जी डैड, शामीर ने कहा। आजकल तुम बहुत आवारा होते जा रहे हो, कहाँ होते हो आजकल, घर पर तो नजर ही नहीं आते। दोस्तों के साथ था डैड। अपनी ये दोस्तियां कम कर दो तुम, क्या हो गया है आपको? खान साहिब इसे खाना तो खाने दें, अभी थका हुआ बाहर से आया है और अब हैं कि इस पे शुरू ही हो गए हैं। आओ बेटा हमारे साथ खाना खाओ। मामा डिनर में फ्रेंड्स के साथ कर चुका हूं, अब मेरे कमरे में एक कप काफी का भिजवा दी प्लीज। ये कहकर वो अपने कमरे की जानिब बढ़ गया। कमरे में जाकर उसने नूर को मैसेज किया और फिर कुछ सोचने लगा। नूर अपने कमरे में बैठी थी कि इसके फोन बजने लगा। मैसेज का जवाब जब न आया तो शाहजैन ने इसे कॉल कर दी। इसने फोन उठाया। बोलो क्या मसला है, क्यों करते हो कॉल्स और मैसेजेस? नूर मैं तुमसे मुआफी मांग चुका हूं और बस तुमसे दोस्ती करना चाहता हूं, अगर तुम मुझसे दोस्ती कर लो तो मैं तुम्हें यूं तंग नहीं करूंगा। ओके ठीक है, नूर ने कुछ सोचते हुए जवाब दिया और फिर ये कहकर कॉल काट दी कि मेरी नमाज का वक्त हो रहा है, अब भी पढ़ लें। शाहजैन सोचने लगा कि नमाज तो मैं पढ़ता ही नहीं हूं। हया बहुत थकी हुई थी जिसकी वजह से वो यवनी से आके सो गई थी और जब वो उठी तो नौ बज चुके थे। वो आयशा बेगम को आवाजें देती हुई नीचे आई। मामा कहाँ हैं अब? आयशा बेगम किचन से बाहर आई और बोली क्या हो गया है हया, चला क्यों रही हो? मामा मुझे बहुत भूख लगी है, अपने डिनर में क्या बनाया है? करेले गोश्त, आयशा बेगम बोले। हया ने बुरा सा मुंह बनाया और बोली आपको पता है कि मैं करेले ना है खाती, फिर अपने क्यों बनाए? जिया की फरमाइश पे बनाए हैं, तुम्हारे बाबा को भी बहुत पसंद है। मैं तुम्हारे लिए कुछ और बना देती हूं। नहीं मामा अब रहने दे, मैं बाहर जा रही हूं, वहीं से कुछ खा लूंगी। तुम अकेली जाऊंगी हया इस वक्त? मामा क्या हो गया है आपको, अभी नौ ही बजे हैं, मैं आ जाऊंगी जल्दी वापस, आप फिक्र मत करें। ओके ध्यान से जाना और जल्दी घर आ जाना, फजूल में इधर उधर घूमने की जरूरत नहीं। हया गाड़ी में रेस्टोरेंट के लिए रवाना हुई। इसने वहां जाकर खाना खाया और खाना खाने के बाद वहां से रवाना हुई। अब वो बेवजह गाड़ी सड़कों पर घूमती रही। अभी वो घर की तरफ जा रही थी कि गाड़ी किसी तेज रफ्तार गाड़ी के साथ लगी और उसका सर बुरी तरह स्टीयरिंग के साथ लगा, जिसकी वजह से इसके सर पर गहरी चोट आई और वो नीम बेहोशी की हालत में चली गई।
शामीर जो कि दूसरी गाड़ी में था, इसको भी कुछ चोटें आई थीं, वो उनको नजरअंदाज करके दूसरी गाड़ी के पास आया जिसमें हया थी। ओ माई गॉड, इसका तो बहुत खून बह रहा है। और जल्दी से हया को अपनी बाहों में उठाकर अपनी गाड़ी की फ्रंट सीट पर बिठाया और उसकी गाड़ी को लॉक करके अपनी गाड़ी हॉस्पिटल की जानिब बढ़ा दी और गाहे बगाहे हया पर भी नजर डालता रहा। शामीर ने हया का मुंह थपथपाया और कहा और कहा हया उठो, आंखें खोलो प्लीज। हया नो आवाज सुनकर आंखें खोलकर शामीर को देखा और आंखें बंद कर लें। शामीर रश ड्राइविंग करके हॉस्पिटल पहुंचा और हया को उठाकर हॉस्पिटल के अंदर दाखिल हुआ और डॉक्टर्स को इसका चेकअप करने को कहा। हया को बहुत गहरी चोट आई थी और डॉक्टर्स ने इसे एडमिट करने का बोला था। शामीर हया के पास रूम में बैठा हुआ था। मुक साहिब अब कुछ करें, मेरी बच्ची कब से गई है, अभी तक घर वापस नहीं आई, पता नहीं वो कहाँ होगी, किस हाल में होगी, मुझे इसकी बहुत फिक्र हो रही है। नूर के घर पे भी नहीं है वो। आयशा बेगम अपने इसे अकेला क्यों बाहर जाने दिया, इसके साथ ड्राइवर को आजिया को भेज दिया होता। अब अब परेशान ना हो, वो ठीक होगी इंशाअल्लाह, मैं कुछ करता हूँ। ये कहते हुए वो बाहर की जानिब बढ़ गए, जबकि जिया अपनी माँ के गिले लग कर रोने लगी और कहने लगी कि मामा हया आप ही ठीक होंगी ना। तो तो आयशा बेगम ने इसे तसल्ली दी और वो दोनों मुक साहिब का इंतजार करने लगे। शामीर ना सकीना बेगम को फोन किया और सब बताया, जिसकी वजह से वो बहुत परेशान हो गईं और शामीर को मुक साहिब का नंबर दिया। मुक साहिब और खान साहिब एक दूसरे को बिजनेस के ताल्लुकात की वजह से जानते थे। शामीर ने खान साहिब को फोन करके सब बताया और उन्हें तसल्ली दी कि हया अब पहले से बेहतर है, अब हॉस्पिटल आ जाएं। वो कमरे में बैठा उनका इंतजार करने लगा। इतने में शामीर को हया के कराहने की आवाज आई। जब शामीर ने सुना और वो इसके करीब गया तो हया ने इससे पानी मांगा। शामीर ने गिलास में पानी डाला और हया ने और हया को अपने बाजाहे के सहारे उठाकर अपने साथ लगाया और उसको पानी पिलाकर लिटा दिया। जबकि हया को शामीर के इतने करीब आने पर दिल की धड़कन तेज होते हुए महसूस हुई और अपना दिल इसे इसकी नीली आंखों में डूबता हुआ महसूस हुआ। इसने खुद को नॉर्मल करने के लिए आंखें मूंद ले। थोड़ी ही देर में हया के वालिदैन वहां आ गए। शामीर उनके पास थोड़ी ही देर वहां रुकने के बाद घर चला गया, जबकि आयशा बेगम और जिया थोड़ी देर वहां रुके और रात ज्यादा होने के बाइस उन्हें भी मुक साहिब ने घर भिजवा दिया। अब मुक साहिब हया के पास हॉस्पिटल ठहरी थे। जिया ने सुबह फोन करके नूर को भी हया के एक्सीडेंट के बारे में बता दिया था, तो नूर से रहा ना गया और वो हयात बेगम के साथ आयशा बेगम के घर आ गई। अब वो सब इकट्ठे हॉस्पिटल पहुंचे थे। आयशा बेगम आके हया से मिली, इसका हाल पूछा, कैसी तबीयत है अब बेटा? वो फिक्रमंदी से बोलें तो हया ने जवाब दिया कि मामा के मामा अब परेशान ना हो, I am okay, मैं बिल्कुल ठीक हूं। इस तरह बाकी सब ने भी हया का हाल पूछा। नूर ने हया से बातें भी की थीं, जबकि हया की नजरें बार बार दरवाजे की तरफ उठ रही थी कि शायद अब वो दुश्मन जान आ जाए जिसके इंतजार में वो सुबह से तड़प रही थी।
थोड़ी ही देर में हया को हॉस्पिटल से डिस्चार्ज कर दिया गया और वो लोग घर की तरफ रवाना हो गए। हया काफी मायूस थी। आज नूर अकेले ही यूनिवर्सिटी आई थी। हया को अभी आयशा बेगम ने यूनिवर्सिटी जाने से मना किया था और रेस्ट करने का कहा था ताकि वो जल्दी से ठीक हो सके। नूर अभी लेक्चर लेकर कैंटीन की तरफ जा रही थी। हिरा और इज़े आज यवनी नहीं आई थी। नूर अभी टेबल पर बैठी कोल्ड ड्रिंक और समोसों से इंसाफ कर रही थे कि इसकी टेबल पर कोई और भी इसके साथ आकर बैठा। नूर ने घबरा कर सामने देखा तो वो शाहजैन था। नूर ने कहा कि तुम्हें जरा भी तमीज नहीं है, तुमने तो मुझे डरा ही दिया था। हाय हा, तुम बच्ची हो जो डर गई और आज वो तुम्हारी दोस्त कहाँ है, तुम अकेली क्यों हो? हया का एक्सीडेंट हो गया है तुम्हारे ही भाई की गाड़ी से और तुम्हें पता ही नहीं। शाहजैन ने कुछ सोचते हुए कहा कि भाई अच्छा तुम मुझे इसका नंबर दो ताका मैं हया की इयादत कर लो, वैसे भी दोस्त है मेरी वो। नूर ने शाहजैन को नंबर दिया। यार नूर, वैसे तुम कितनी बदतमीज हो ना, कब से अकेले अकेले खाई जा रही हो, ये ना के बंदा किसी से पूछ ही ले। तो तुम्हारे पास पैसे तो होंगे ही, जाओ जाके कैंटीन से ले लो। वैसे भी मुझे शेयरिंग पसंद नहीं और खाने के मामले में तो बिल्कुल भी नहीं। ओ अच्छा, इसका मतलब तुम बहुत भूखी हो। ऐसा नहीं है, नूर चढ़कर बोली। तुम कब से मेरे समोसे पर नजर रखे हुए हो, कहीं मेरे पेट में दर्द ही ना हो जाए। नहीं, मैं तुम्हारे समोसे पर नहीं, तुम पर नजर रखे हुए हूं और मेरी इन मोहब्बत भरी नजरों से कुछ नहीं होने वाला तुम्हें। नूर ने हैरान होते हुए इसको देखा और बोली, क्या मतलब कुछ नहीं? शाहजैन बोला और नूर की प्लेट से समोसा उठाकर खाने लगा। नूर हैरान होते हुए इसे देखे जा रही थी। शाहजैन इस तरह खाते हुए इसे अच्छा लग रहा था, पता नहीं क्यों, लेकिन नूर के दिल से शाहजैन के लिए नफरत कम होती जा रही थी। खाने के बाद इसने नूर से पूछा, घर किसके साथ जाओगी? नूर जो कही और ही गुम थी, उसके जवाब ना देने पर शाहजैन ने इसे जोर से पुकारा, नवूर। नूर ने इसे चौंक कर देखा और पूछा, क्या हुआ? मैं तुमसे कुछ पूछ रहा हूं, किसके ख्यालों में गुम हूं? किसके साथ घर जाओगी? फरहाद के साथ। फरहाद का नाम सुनकर शाहजैन हैरान होते हुए होचा कि वो कौन है, मेरा भाई। इतने में नूर को किसी की कॉल आई जो फरहाद की थी, वो इसे लेने आ चुका था। नूर शाहजैन को अल्लाह हाफिज बोलकर वहां से चली गई। सकीना बेगम तैयार होकर लाउनच से गुजर रही थी तो शामीर ने उनसे पूछा कि मामा अब कहाँ जा रही है? तो सकीना बेगम बोलें कि हया के घर। मैं भी चलता हूं आपके साथ। इसकी गाड़ी मेरी गाड़ी से टकराई थी और मैं गया ही नहीं इयादत के लिए। वो दोनों साथ ही हया के घर की तरफ रवाना हुए। हया जो अपने कमरे में लेटी मुसलसल शामीर को ही सोच रही थी और अपनी हालत पर चढ़चढ़ी हो गई थी कि ये इसे क्या हो गया है, तो उसके दिल ने जवाब दिया कि इसको शामीर से मोहब्बत हो गई है। इसने लाख इस बात की नफी की मगर उसको आखिरकार अपने दिल के आगे हार माननी ही पड़ी।
अभी वो शामीर के बारे में सोच ही रही थी कि आयशा बेगम ने इसको सकीना बेगम के आने की इत्तला दी और नीचे आने को बोला। तो हया भी अपना हुलिया दुरुस्त करके नीचे चली गई। वो बेधियनी में ड्राइंग रूम में दाखिल हुई तो सकीना बेगम के साथ शामीर को देखकर उसको अपनी धड़कनें तेज होती हुई महसूस हुई। सकीना बेगम हया से इसका हाल पूछा तो वो बोली कि आंटी अब पहले से बेहतर हूं, जबकि शामीर जबकि शामीर जो बिल्कुल उसके सामने बैठा था। इसने हया से इसका हाल पूछा और बोला कि मैं शर्मिंदा हूं, मेरी वजह से तुम्हें इतनी तकलीफ हुई, कोई बात नहीं, मैं अब बेहतर हूं पहले से और गलती मेरी भी थी। वो लोग वहां थोड़ी देर बैठने के बाद जा चुके थे। दिन अपनी रफ्तार से गुजर रहे थे। नूर और शाहजैन में काफी दोस्ती हो गई थी और उन दोनों का आपस में फोन पर राब्ता भी रहता था। और हया भी अब ठीक हो गई थी और उसने यूनिवर्सिटी जाना शुरू कर दिया था, जबकि दिल में हर लम्हा शामीर की मोहब्बत बढ़ती जा रही थी। इस बात का जिक्र इसने नूर के अलावा किसी से न किया था। नूर हमेशा इसके लिए यही दुआ करती थी कि जिसे वो चाहती है वो इसके हक में बेहतर हो और उसकी मोहब्बत इसे मिल जाए। शाहजैन अपने कमरे में बैठा कुछ सोच रहा था कि इसने नूर को कॉल की। हेलो, कैसी हूं, कल आओगी हया की बर्थडे पार्टी पर? शाहजैन बोला तो नूर ने कहा कैसी बातें करते हो, मेरी दोस्त को बर्थडे है और मैं ना जाऊं नामुमकिन है, जाऊंगी भाई। हा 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 हा, तुम्हें फ्री में केक जो मिलेगा, शाहजैन बोला तो नूर ने कहा मैं बंद कर रही हो फोन और कॉल काट दी। पागल, शाहजैन ने फोन को देखकर कहा और हंसने लगा। आज हया की सालगिरह की तकरीब थी जो उसके घर में रखी गई थी। नूर भी हया के घर ही थी, वो पहले ही आ गई थी। हया के कहने पर हया बहुत खुश थी। इसने सोच लिया था कि आज वो शामीर को अपने जज्बात से आगाह कर देगी। तकरीबन सब मेहमान आ चुके थे सिवाय इसके जिसका हया को बेसब्री से इंतजार था। हया ने आज ब्लैक कलर की स्लीव लेस मैक्सी पहन रखी थी और वो बहुत एहतमाम से तैयार हुई थी। वो बहुत खूबसूरत लग रही थी। हया सबके साथ खड़ी बातों में मसरूफ थी कि इसकी नज़र शामीर और उसकी फैमिली पर पड़ी तो वो उनकी तरफ गई। वो बहुत गर्म जोशी से उनका इस्तकबाल किया। सब ने हया को बर्थडे विश किया, जबकि शामीर तो हया के बदले अंदाज देखकर बहुत हैरान हुआ और फिर उसके उरियां बाजा को देखकर नजरें झुका लें। शाहजैन की नज़र मुसलसल नूर को तलाश कर रही थी। नूर ने पिंक कलर के फराक पहना हुआ था और बाल खोले साइड पर दुपट्टा लिए बहुत खूबसूरत लग रही थी। शाहजैन की नज़र जब नूर पर पड़ी तो वो थोड़ी देर के लिए अपनी नज़रें इस पर से हटाना भूल गया, लेकिन फिर जल्द ही संभल कर अपनी नज़रों का जाविया बदल लिया। हया ने केक काटा और सब लोगों ने इसको तहाइफ पेश किए। हया की नज़रें मुसलसल शामीर को तलाश कर रही थीं।
जब इसने देखा तो वो एक कोने में खड़ा फोन पर किसी से बातों में मसरूफ था। हया इसके पास गई। शामीर उसकी तरफ मुतवज्जे हुआ। शामीर, मुझे अब से कुछ कहना है, हया बोली। जी किए, मैं सुन रहा हूं। हया झिझकते हुए बोली, शामीर मैं अब से मोहब्बत करने लगी हूं, मुझे नहीं पता कि ये सब कैसे हुआ और क्यों हुआ, अब से मोहब्बत करना मेरे बस में नहीं था। क्या आप मेरी मोहब्बत को कबूल करेंगे और इस मोहब्बत के सफ़र में मेरा साथ देंगे? वो शामीर के चेहरे के तासुरात देखे बना ही बोली जा रही थी, जबकि शामीर का चेहरा गुस्से और ज़ब्त की वजह से सुर्ख हो रहा था। यही शामीर का सब्र जवाब दे गया था। इसने बुरी तरह चलाकर हया को चुप करवा दिया था। तुम्हें क्या लगा हया कि मैं तुम जैसी बेहया लड़की से कोई ताल्लुक रखना चाहूंगा? तो ये तुम्हारी बहुत बड़ी गलत फहमी है हया बीबी, जितना जल्द हो सके अपनी ये गलत फहमी दूर कर लो। मैंने तुमसे जरा सी बात किया कर ली, तुम खुद को मिस वर्ल्ड समझने लगी। हया आंसुओं भरी आंखों से शामीर को देख रही थी और बहुत शिकस्ता आवाज में बोली कि शामीर, मुझ में क्या कमी है? शामीर ने हिकारत भरी नजरों से इसे देखा और कहा, कभी तुमने खुद पर गौर किया है कि तुम क्या हो? तुम में ऐसी कोई खूबी नहीं कि तुमसे मोहब्बत की जाए। मोहब्बत बहुत पाकीज़ा रिश्ता है, तुम जैसी लड़कियां ही होती हैं जिनको वजह से मोहब्बत बदनाम है। अपने रब को नाराज करके तुम मोहब्बत ढूंढती हो। कभी गौर किया है अपने लिबास पर तुमने? जो अपने रब को भूल गई है, जिसने इसे बनाया, जिसकी बदौलत वो आज जिंदा है, वो इस रब से मोहब्बत नहीं करती, इसको याद नहीं करती। मैं तो फिर आम सा इंसान हूं और तुम कहती हो मोहब्बत। तुम आइंदा ऐसी बात अपने मुंह से मत निकालना और ना ही मेरे सामने आना। ये कहकर वो रुका नहीं और बाहर की तरफ चला गया, जबकि हया आंसुओं भरी आंखों से इस जाता हुआ देखने लगी। आज वो ठकराई गई थी, इसकी बुरी तरह तजलील की गई थी। आज वो इसे हकीकत का आईना दिखा गया था। वो अपने कमरे में जाकर रोने लगी। वो सोच रही थी कि वो वाकई अल्लाह को भूल गई थी। वो कह रही थी कि मैं अच्छी लड़की नहीं हूं, मैंने अल्लाह को नाराज किया। शामीर ने ठीक ही तो कहा कि अच्छी लड़कियां ऐसी थोड़ी होती है। वो शीशा के सामने खड़ी अपने आप को देख रही थी। अब इसे अपने लिबास से नफरत सी हो रही थी। शामीर की बातें बार बार उसके जहन में आ रही थीं। हया रोने लगी। नूर ने हया को इधर उधर देखा, वो इसे कहीं नजर ना आई। नूर आयशा बेगम से हया के बारे में इसका पूछने जाने लगी कि रास्ता में इसे शाहजैन ने रोक लिया। कुछ लोग तो नजर ही नहीं आते। नूर इसे घूरे जा रही थी। शाहजैन बोला, मैं अब से बात कर रहा हूं मिस नूर जी। बोलो, प्यारी लग रही हो शाहजैन, और कुछ इतनी तारीफ की है, बंदा ठीनिक्स ही बोल देता है। नूर ने कहा ठीनिक्स, और शाहजैन को इग्नोर करते हुए वहां से चली गई, जबकि शाहजैन इसके रवैया पर हैरान था और अपने दिल में कुछ सोचते हुए आगे बढ़ गया। हया खुद को कंपोज करके नीचे आई थी।
तकरीबन सब मेहमान जा चुके थे, बस नूर और उसकी फैमिली ही रुकी हुई थी अभी तक। और फरहाद मुसलसल जिया को ओट पिटंग बातें करके तंग कर रहा था, जिसकी वजह से वो तंग हो जाती चढ़ जाती। हया भी आके उन्हीं के साथ ही बैठी थी तो नूर उसकी सुर्ख आंखें और बदले हुए अंदाज को देखकर परेशान हुई और बाद में पूछने का सोचकर फिलहाल चुप हो गई। और थोड़ी देर बाद वो लोग भी अपने घर की तरफ रवाना हो गए। नूर रास्ता में हया को ही सोचती हुई आई थी। सारी रात रोने की वजह से सुबह हया को बहुत तेज बुखार हो गया था। आयशा और मुख साहिब काफी परेशान थे। हया ने नूर को कॉल करके कहा कि वो आज यूनिवर्सिटी नहीं जाएगी और अपनी तबीयत के बारे में भी बताया और कहा कि नूर यूनिवर्सिटी से वापसी पर उसके घर आ जाए। नूर यूनिवर्सिटी गई, आज शाहजैन यूनिवर्सिटी नहीं आया था। नूर उसके न आने पर परेशान सी बैठी कुछ सोच रही थी कि इसके मोबाइल पर शाहजैन का मैसेज आया, मुझे मिस कर रही हो। नूर हैरान हुई और जवाब दिया, नो हाय हाय हाय। वो हंसने लगा और बोला, झूठ। नूर ने मैसेज पढ़ा। इतनी देर में इसके नंबर पर कॉल आई जो हया की थी। ड्राइवर को भिजवा दिया है, तुम इसी के साथ आ जाओ मेरे घर, हया बोली। नूर हया के पास बैठी थी कि हया का फोन बजने लगा। शाहजैन की कॉल थी। इसने हया से इसकी तबीयत का पूछा और उससे थोड़ी देर बात करने के बाद फोन बंद कर दिया। शाहजैन जो कि लाउनच में बैठा था, जबकि शामीर सकीना बेगम की गोद में सर रख लेटा था, वो अभी ऑफिस से घर आया था। शाहजैन ने सकीना बेगम को हया की तबीयत का बताया, जबकि शामीर के अंदर हया का नाम सुनकर नागवारी की लहर दौड़ गए और वो उठकर अपने कमरे में चला गया। तीन महीने बाद। इन तीन महीनों में बहुत कुछ बदल गया था। नूर शाहजैन से मोहब्बत करने लगी थी। शाहजैन ने नूर के घर रिश्ता भेजा था जो बखुशी कबूल कर लिया गया था। हया ने खुद को मुकम्मल तौर पर तब्दील कर लिया था। शामीर की बातों ने इस पर गहरा असर छोड़ा था। हया के दिल में शामीर की मोहब्बत आज भी मौजूद थी। इसने कभी नमाज नहीं पढ़ी थी। अब वो नमाज के साथ तहज्जुद भी पढ़ने लगी थी। वो हर नमाज में शामीर को इसका मुहर्रम बन जाने की दुआ मांगती थी। इसकी ड्रेसिंग बिल्कुल बदल गई थी। शामीर की बातों ने इसके दिल में अल्लाह का खौफ और उसकी मोहब्बत डाल दी थी। नूर ने भी इसे बहुत समझाया था। हया बज़ाहिर तो खुश रहती थी मगर वो टूट चुकी थी। हया क्यों उदास हो? नूर ने कहा। उदास ना हो तो खुश हूं किया। हाँ तुम्हें खुश होना चाहिए हया। हया ने हैरान होते हुए इसे देखा और पूछा क्यों? क्योंकि ये फैसला अल्लाह का था तुम्हारे लिए, नूर ने कहा। हया तुम्हारी उम्मी तुम्हें कितना प्यार करती है, क्या वो कभी तुम्हारे लिए कोई गलत फैसला करेंगी? बहुत प्यार करती हैं और वो ऐसा कभी नहीं करेंगी। वेल हया अब सोचो, अल्लाह ताला जो हमें सत्तर माओहे से भी ज्यादा प्यार करते हैं, ये उनका फैसला था तो ये तुम्हारे लिए गलत हो ही नहीं सकता, इसी में तुम्हारी बेहतरी है। हया वो अपने बंदे को कभी ऐसे अकेला नहीं छोड़ता।
हया, तुम दुआ की करो, अगर शामीर तुम्हारे नसीब में है तो वो तुम्हें जरूर मिलेगा, अगर वो तुम्हारे लिए बेहतर है तो वो तुम्हें जरूर मिलेगा। तुम बस परेशान मत हुआ करो, दुआ में बहुत ताकत होती है हया, और मुझे यकीन है तुम्हारी दुआएं एक दिन जरूर पूरी होगी। इस वक्त का इंतजार करो। हया अब नूर की बातें सुनकर थोड़ा रिलैक्स हुई थी। नूर और शाहजैन की मंगनी की तैयारियां ज़ोरों शोर से हो रही थी। हया भी सब कुछ भूलकर तैयारियों में बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रही थी। नूर बहुत खुश थी। आज नूर और शाहजैन की मंगनी थी। हया नूर के साथ इसे पार्लर ले गई थी। वो दोनों अब तैयार हो चुकी थी। आज सुबह से शाहजैन ने नूर को कॉल नहीं की थी। एक मैसेज किया था बस, जिसका वो जवाब ना दे सकी। हया ने वाइट कलर के फराक के साथ चौड़ीदार पाजामा पहना हुआ था और लाल रंग का दुपट्टा कंधे पर फैलाया हुआ था। सुर्ख रंग का खूबसूरत हिजाब सर पर ओढ़े वो बहुत खूबसूरत लग रही थी। नूर ने खूबसूरत सा पेच कलर का गरारह जेब तन कर रखा था और लाइट सा मेकअप किए ज्वेलरी के साथ वो बहुत खूबसूरत लग रही थी। सारी तैयारियां मुकम्मल हो चुकी थीं। हया नूर को घर ले आई थी। हया की फैमिली भी आ चुकी थी, मगर अभी तक शाहजैन अपनी मामा के कमरे में गया जो मंगनी की तकरीब में जाने के लिए कपड़ों का इंतखाब कर रही थीं। शाहजैन एक धमाका के साथ कमरे में दाखिल हुआ तो सकीना बेगम चौंक कर उसकी तरफ देखने लगे। मामा मुझे अब से बात करनी है। जी बोलो, अब क्या हो गया है? मामा मैं ये मंगनी नहीं कर सकता। तुम पागल हर गए हो शाहजैन, ये कैसा मजाक है, तुम ये क्या बोल रहे हो, जाकर जल्दी से तैयार हो जाओ, तुम पहले ही लेट हो चुके हैं हम। मामा ये कोई मजाक नहीं, मुझे मंगनी नहीं करनी ये बस ये कहता हुआ वो कमरे से चला गया और सकीना बेगम पीछे इसे पुकारती रह गईं। शाहजैन गाड़ी में बैठकर जन से गाड़ी उड़ा ले गया। सकीना बेगम परेशानी की हालत में इधर उधर टहल रही थी कि उन्हें शामीर अपनी तरफ आता हुआ दिखाई दिया। मामा आप लोग कब तक तैयार होंगे, पहले ही हम बहुत लेट हो गए हैं। सकीना बेगम शामीर को परेशान नजर आए। और ये शाहजैन कहाँ है? सकीना बेगम ने शामीर को सब बताया तो वो हैरान हुआ। आप फिक्र मत करें, मैं करता हूं पत्ता मामा। इसने शाहजैन को कॉल की जिसका नंबर बंद जा रहा था। इसने इसके दोस्तों से भी शाहजैन का पता करवाया लेकिन इसकी कोई खबर ना मिली। वो सब बहुत परेशान थी। खान साहिब को जब ये सब पता चला तो वो सकीना बेगम पर खूब गुस्सा हुए कि ये सब तुम्हारी दी हुई ढील का नतीजा है। शामीर तुम उन लोगों को फोन कर दो और सब बता दो, उनसे माजरत भी को। आ मेरे अल्लाह, ये क्या हो रहा है, खान साहिब ने कहा। शामीर परेशान सा उनकी तरफ देख रहा था। वो हमेशा नूर को अपनी बहन की नजर से देखता आया था और आज नूर के साथ ये सब इससे बर्दाश्त ना हो रहा था और करने वाला था भी इसका अपना भाई। लड़के वालों के न आने की वजह से वो सब लोग बहुत परेशान थे।
और मेहमान भी काफी वक्त हो जाने की वजह से तरह तरह की बातें कर रहे थे। मलिक साहिब, सिद्दीकी साहिब और उनके अजीज दोस्त चौधरी रफाकत साहिब सब एक साथ बैठे लड़के वालों का इंतजार कर रहे थे। सिद्दीकी साहिब काफी परेशान नजर आ रहे थे। इतने में सिद्दीकी साहिब को कॉल आई और फिर एकदम परेशान हो गए। मलिक साहिब ने इनसे पूछा कि क्या हुआ है, किसका फोन था? तो उन्होंने शिकस्ता अंदाज में कहा कि सब कुछ बर्बाद हो गया है, अब मैं किसी को क्या मुंह दिखाऊंगा, लड़के वालों ने आने से इनकार कर दिया है, लड़के ने मंगनी करने से इनकार कर दिया है। परेशान होने की जरूरत नहीं सिद्दीकी, नूर बेटी की मंगनी आज ही होगी इंशाअल्लाह, चौधरी साहिब ने कहा। सिद्दीकी, मैं तुमसे अपने बेटे शहरियार के लिए नूर का हाथ मांगता हूं, क्या तुम मुझे इस काबिल समझते हो कि मैं नूर को अपने घर की बेटी बनाऊं? मुझे भला क्या एतराज होगा, शहरियार देखा भाला बचा है, आप एक दफ शहरियार से पूछ लें, मुझे अपने बेटे पर पूरा भरोसा है, वो कभी इनकार नहीं करेगा। चौधरी साहिब ने कहा कि आप नूर बेटी से पूछ लें, तब तक मैं फातिमा और शहरियार को बता दूं। शहरियार माँ बाप का इकलौता बेटा है। उम्मी अब कैसे किसी से भी मेरी मंगनी करवा सकती हैं, आखिर मेरी मर्जी भी कोई पूछ ले मैं क्या चाहता हूं। नूर मुझे खुद बहुत पसंद है, अच्छी लड़की है वो। अब तुम चुप रहो और अपनी हालत दुरुस्त करो, तुम्हारे बाबा भी यही चाहते हैं। है जो नूर को कब से तसल्लियां दे रही थी, लेकिन नूर का दिल किसी तौर पर मुतमईन नहीं हो रहा था। इतने में सिद्दीकी साहिब कमरे में दाखिल हुए और आकर नूर के पास बैठ गए। नूर को सब बताया और इसे कहा कि अगर मैं तुम्हारे बारे में एक फैसला करूं तो क्या तुम अपने बाप का मान रखोगी? नूर जो नम आंखों से उन्हें देख रही थी इस बात में सर हिलाया। सिद्दीकी साहिब के जाने के बाद नूर हया के गिले लग के रोने लगी। इसे शाहज़ैन की बातें याद आ रही थी। ऐसा क्यों किया हया इसने मेरे साथ? वो रोए जा रही थी। मैंने तो इसको दुआओं में मांगा था, अल्लाह ने ऐसा क्यों किया हया? अल्लाह से तो नहीं लगाई जाती नूर, इसकी तो बस मानी जाती है मेरी जान। तो क्या हुआ जो तुमने मांगा इसने ना दिया, क्या पता बेहतर वक्त में वो तुम्हें मिल जाए या इससे बेहतर तुम्हारे नसीब में हो। इतने में हयात बेगम कमरे में दाखिल हुई। नूर परेशान नहीं हो मीर छोटी जान, शहरियार बहुत अच्छा लड़का है, चिल्लू अब हुलिया ठीक करो और बाहर आओ, सब इंतजार कर रही है तुम्हारा। हया नूर को लेकर बाहर गई। मंगनी की सब रस्में खुशी खुशी हो चुकी थी। फातिमा बेगम काफी खुश थी और बाकी सब भी खुश थे सिवाय नूर और शहरियार के। नूर घुटनों में सर दिए नीचे कालीन पर बैठी कब से रोने में मसरूफ थी कि अचानक इसके फोन की घंटी बजी तो इसने इग्नोर किया, लेकिन जब मुसलसल फोन बजता रहा इसने उठाकर देखा तो शाहज़ैन का नाम स्क्रीन पर जगमगाता देखकर इसने कॉल रिसीव की। हेलो, कैसी हो नूर बीबी, कैसा लगा मेरा सरप्राइज? शाहज़ैन ने हंसते हुए कहा तो नूर जिसकी आवाज़ से मालूम हो रहा था कि वो बहुत रो चुकी है, जो शाहज़ैन ने भी महसूस किया था। क्यों किया ऐसा मेरे साथ तुमने शाहज़ैन, क्या मिला ये सब करके तुम्हें?
शाहजैन बोला, सुकून मिला नूर, मुझे सुकून। किसी का सुकून बर्बाद करके तुम कह रहे हो कि तुम्हें सुकून मिला तो गलत सोचते हो तुम। आखिर क्या गलती थी मेरी जो इतना बड़ा धोखा दिया, तुम मेरे जज्बात से खेले हो। तुम्हारी वजह आज मेरे माँ बाप का सर झुका। नूर ने चलाकर गुस्सा से कहा तो शाहजैन ने कहकहा लगाया, ये सब तुम्हारी गलती की सजा है, तुमने सबके सामने मुझे थप्पड़ मार के बेइज्जत किया था, अब ये सब भी तुम खुद बर्दाश्त करो। खुदा से डरो, अगर तुम्हारी कोई बहन होती तो उसके साथ कोई ऐसा करता तो क्या बर्दाश्त करते? तुम देख सकते कि भरे मजमे में तुम्हारे माँ बाप की इज्जत तार तार कर दी जाए और लोग तरह तरह की बातें और तंज करें। नहीं शाहजैन, तुम्हें इस सब से कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि ये सब मैंने बर्दाश्त किया है। मैं ना इस थप्पड़ की मुआफी मांग ली थी तुमसे, और हाँ वहां मेरी जगह अगर कोई और लड़की भी होती तो ऐसा ही करती। तुमने रुसवा किया है मुझे, मेरे माँ बाप की इज्जत तार तार कर दी। लेकिन मैं अल्लाह के बाद शहरियार की शुक्रगुजार हूं जिसने मुझे अपनाया, अपना नाम दिया तो मेरे माँ बाप सर उठाने के काबिल हुए। मैं तुम्हें कभी मुआफ नहीं करूंगी। ये कहकर नूर ने फोन बंद कर दिया और फूट फूट कर रोने लगी। नूर की बातें सुनकर शहरियार सुनसा हो गया था। इसको थोड़ी देर के लिए शर्मिंदगी महसूस हुई, लेकिन फिर इसने सर झटक दिया और घर की तरफ रवाना हुआ। शाहजैन जब घर पहुंचा तो इसे सब लोग लाउंज में बैठे नजर आए। वो उनको नजरअंदाज करके अपने कमरे की जानिब जाने लगा। खान साहिब ने इसको मुखातिब करते हुए कहा कि साहिबजादे जरा उधर तो आए, ये अपने क्या गिल खिलाए हैं, अगर ऐसा ही करना था तो पहले मंगनी के लिए हाँ क्यों कि हमें वहां क्यों भेजा, क्या मिला तुम्हें? डैड मैं इस बारे में कोई बात नहीं करना चाहता, बेहतर है इस घर का कोई फर्द भी मुझसे इस बारे में बात ना करे। इस बात पर खान साहिब का हाथ उठा था और शाहजैन के गाल पर निशान छोड़ गया था। शाहजैन ने बेयकीनी से उनकी तरफ देखा और और गुस्सा में अपने कमरे की तरफ चला गया। निशा जो अपने फोन पर व्हाट्सएप ओवन की में स्टेटस देख रही थी, तभी इसके सामने शहरियार की कजिन सानिया का स्टेटस आया जिसमें शहरियार और नूर की तस्वीर एक साथ थी, जो फातिमा बेगम ने इसको भेजी थी और वो इसने स्टेटस पर लगा दी थी। स्टेटस पर तस्वीर के साथ इसने कैप्शन में लिखा था कि बहुत बहुत मुबारक हर शहरियार भाई मंगनी की। निशा ने जब ये सब देखा तो वो दंग रह गई और उसने शदीद गुस्सा में शहरियार को कॉल की और तीसरी बैल पर कॉल रिसीव कर ली गई थी। शहरियार, ये क्या है, ऐसा कैसे कर सकते हो तुम मेरे साथ? मोहब्बत के दावे मुझसे और मंगनी किसी और से। ऐसा कुछ भी नहीं है निशा, मैं मोहब्बत भी तुमसे करता हूं और शादी भी तुमसे ही करूंगा। मैं इस लड़की को जानता तक नहीं हूं, वो मंगनी मैंने बस वक्ती तौर पर की, मैं बेबस हो गया था और क्या करता, मैं जल्द ही वो मंगनी खत्म कर दूंगा। शहरियार ने निशा को बहुत मुश्किल से मुतमईन किया था, जो बिल्कुल भी मुतमईन होने को तैयार ना थी। आई लो यू, मैं बस तुमसे प्यार करता हूं, तुम्हारे अलावा ना मेरी जिंदगी में कोई है और ना कभी आएगा। कुछ दिनों बाद हया और नूर दोनों क्लास लेकर बाहर आए और कैंटीन की तरफ चली गईं।
अभी वो लोग बैठी समोसों और बिरयानी के साथ इंसाफ कर रही थी कि शाहजैन कैंटीन में दाखिल हुआ तो इसकी नज़र नूर पर पड़ी तो वो वापस पलटना भूल गई। वो बेइख्तियारी में नूर को देखने लगा जो कि काले रंग के कपड़ों में बहुत खूबसूरत लग रही थी। नूर ने किसी की नज़रों की तपश खुद पर महसूस की तो नज़रें उठाकर देखा तो शाहजैन को खुद को देखते हुए पाया। शाहजैन हड़बड़ा कर सीधा हुआ। नूर ने नफरत से इसकी तरफ से निगाहें फेर लें और हया का हाथ पकड़कर वहां से उठकर शाहजैन पर एक नफरत भरी निगाह डालती हुई चल दी, जबकि शाहजैन को इसकी नफरत भरी निगाहों से बहुत तकलीफ हुई थी और वजह जानने से वो खुद भी कासिर था। मैं इस लड़की से शादी नहीं कर सकता बाबा साईं, शहरियार ने चौधरी साहिब से कहा तो वो ने इसे गुस्सा से देखा और कहा कि शादी तो तुम्हारी वही होगी। इस ख्याल को अपने जहन और दिल से निकाल दो कि मैं तुम्हारी शादी कहीं और करवाऊंगा। वक्त अपनी रफ्तार से गुजर रहा था। नूर खुद को काफी हद तक से निबाल चुकी थी। उसकी अब तक शहरियार से कोई बात ना हुई थी। फातिमा बेगम अक्सर उनके घर आती जाती रहती, जबकि वो चाहते कि जल्द अज जल्द नूर को बया के अपने घर ले जाएं। नूर के घर वालों को ये अक्सर कहती रहती थीं कि अब वो शादी की तारीख रख दें, जबकि नूर के घर वालों का कहना था कि नूर की पढ़ाई मुकम्मल होने पर ही शादी कर देंगे। नूर फातिमा बेगम को बहुत पसंद आई थी। पिछले कुछ दिनों से मुख साहिब को अपनी तबीयत कुछ बोझल सी लग रही थी। इस बात का उन्होंने घर वालों से जिक्र न किया था, जिसका नतीजा ये निकला था कि आज सुबह ऑफिस जाते हुए उनको शदीद किस्म का हार्ट अटैक हुआ था। इस वक्त वो हॉस्पिटल में थे। नूर के मामा बाबा भी ये खबर सुनते ही हॉस्पिटल पहुंच गए थे। नूर हया को मुसलसल तसल्ली दे रही थी। वो सब बहुत परेशान थे। आखिर 24 घंटे के तवील इंतजार के बाद मुख के साहिब के खतरे से बाहर होने की खबर सुनाई थी तो सबकी जान में जैसे जान आई थी। हया जो हॉस्पिटल के पर रोम में नमाज पढ़ रही थी, नूर ने आकर उसको मुख साहिब की तबीयत की इत्तला दी तो वो नूर के गिले लग कर रो दी। इसने अल्लाह का शुक्र अदा किया। नूर ने इसे तसल्ली दी। जिया और आयशा बेगम भी काफी परेशान थे। जिया तुम कब से जाग रही, मामा और फरहाद के साथ थोड़ा रेस्ट कर लो, हम लोग हैं यहां पर। जिया जो परेशान सी बैठी थी, कुछ नहीं होगा जिया, अंकल अब बेहतर हैं और इंशाअल्लाह जल्द ही बिल्कुल ठीक हो जाएगी। पूरी रात से जाग रही तुम तो। जिया नूर के कहने पर उनके साथ चली गई थी। आज उनको हॉस्पिटल में दूसरा दिन था। खान साहिब और शामीर एक साथ बैठे थे कि खान साहिब बोले, शामीर पत्ता करो, अभी तक आए नहीं, मुख साहिब इतने लेट क्यों हो गए, पहले तो ऐसा कभी नहीं हुआ। मुख साहिब और खान साहिब के बिजनेस पार्टनर थे और उनके एक दूसरे से काफी अच्छे ताल्लुकात थे। शामीर ने मुख साहिब के नंबर पर कॉल की।
मुक साहिब का फोन हया के पास था, दूसरी बैल पर कॉल रिसीव कर की गई थी। अस्सलाम अलैकुम, शामीर ने सलाम किया। हया जो उसकी आवाज़ पहचान चुकी थी सलाम का जवाब दिया, जबकि लड़की की आवाज़ सुनकर शामीर चौंक गया कि मैंने तो मुक साहिब को फ़ोन किया था। इसने मोबाइल की तरफ देखा, स्क्रीन पर उन्हें का नाम था। मुझे मुक साहिब से बात करनी है, क्या आप उनसे मेरी बात करवा देंगी? शामीर बोला। बाबा की तबीयत खराब है, उन्हें हार्ट अटैक हुआ है और वो इस वक्त हॉस्पिटल में दाखिल है। ओह, अब कैसे हैं अंकल? शामीर बोला। बेहतर हैं पहले से, अब वो खतरे से बाहर हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ये कहकर उसने फोन रख दिया। शामीर हया की बात सुनकर परेशान हो गया और फिर खान साहिब को बताइए बात। हमें चलना चाहिए उनकी इयादत के लिए, वो मेरे अजीज दोस्त भाइयों की तरह हैं। तुम हॉस्पिटल का नाम पूछो और शाम को मुझे लेकर चलो, खान साहिब ने कहा। ठीक है, बोलकर शामीर अपने मोबाइल में मसरूफ हो गया। हयात बेगम ने मुक साहिब के लिए सूप और उन लोगों के लिए लंच बनाकर भेजा था जो कि फरहाद और जिया लेकर आए थे। हया मलिक साहिब के साथ बैठी उनको सूप पिला रही थी। आयशा बेगम भी साथ ही बैठी थी, जबकि नूर और जिया बाहर थे। दरवाज़ा नाक होने पर हया ने उठकर दरवाज़ा खोला तो सामने मुक साहिब और शामीर को खड़ा देखकर सलाम किया और उन्हें अंदर आने का बोला। शामीर तो हया की ड्रेसिंग देखकर बहुत हैरान हुआ था, जिसने सर पर काले रंग का हिजाब और सफ़ेद रंग की लंबी पैरों तक आती फराक पहनी हुई थी और सफ़ेद रंग का दुपट्टा कंधों पर फैलाया हुआ था। शामीर ने यह सोचकर सर झटक दिया कि शायद ये इसका कोई नया ड्रामा हो। हया थोड़ी देर उन लोगों के पास बैठने के बाद वहां से उठकर बाहर चली गई। मुक साहिब जो किसी सोच में डूबे थे, खान साहिब ने उनसे पूछा कि क्या हुआ, कुन सोचों में डूबे हो? तो मुक साहिब ने उनकी तरफ देखा और बोले तो मुक साहिब ने कहा कि कुछ नहीं यार, बस हया की वजह से परेशान हूं, चाहता हूं कि जल्द अज जल्द उसके फर्ज से सुबुकदोश हो जाऊं। जिया की तो बात बचपन में ही फरहाद से तय हो चुकी थी। जिया की तरफ से मेरा दिल मुतमईन है, सिद्दीकी साहिब भाइयों की तरह हैं, मगर हया की मुझे फिक्र लगी रहती है, मेरी जिंदगी का क्या भरोसा कब दगा दे जाए। ऐसी बातें क्यों करते हैं मुक साहिब, हया बहुत अच्छी बच्ची है, अगर आप मुनासिब समझी तो मैं हया को अपने शामीर की दुल्हन बनाना चाहता हूँ। मेरी तो कब से ये ख्वाहिश थी। शाहजैन ने जो किया वो बहुत गलत था, मगर शामीर इससे बहुत मुख्तलिफ है। शामीर को तो ये बात सुनकर एक धचका लगा था, वो बेयकीनी के आलम में अपने बाप को देख रहा था। मुक साहिब इतना अच्छा रिश्ता मिल जाने पर खुश थे। शामीर बेटा, मुझे पता है तुम मेरे फैसले से इनकार नहीं करोगे, लेकिन अगर फिर भी तुम्हें मेरे फैसले पर कोई एतराज़ है तो बता दो। शामीर काफ़ी समझदार था, इसने अपने बाप का मान रखने के लिए कहा कि मुझे आपका हर फैसला कबूल है, आपका जो फैसला मेरे लिए होगा मैं जानता हो बेहतर ही होगा। ये कहते ही वो ज़रूरी काल आने का कहकर बाहर की तरफ चला गया। नूर, तुम क्यों रो रही हो, चुप कर जाओ नूर।
देखो मैं हूं ना तुम्हारा शाहजैन। नूर मैं मोहब्बत करता हूं तुमसे, मुझसे दूर मत जाओ। नूर कहाँ जा रही हो? नूर मुझे मुआफ कर दो। वो जा चुकी थी। शाहजैन एकदम चौंक के उठ बैठा, ये इसका ख्वाब था। खान साहिब मेरी अब से एक और गुजारिश है कि मैं हया की शादी जल्द से जल्द करना चाहता हूं। तो खान साहिब ने कहा कि मुझे कोई एतराज़ नहीं है, अब ठीक हो जाएं, फिर हम शादी की तारीख तय कर लेंगे। कुछ देर बातें करने के बाद खान साहिब और शाहमीर चले गए थे, जबकि मुख साहिब ने हया और बाकी सबको इस बारे में बताया और हया से इसकी मर्जी भी तो उसने अपने बाप की तबीयत को मद्देनजर रखते हुए हाँ में जवाब दिया। हया दिल में एक तरफ शामीर के मिल जाने पर खुश थी और दूसरी तरफ इसकी खुद से नफरत करने पर बहुत दुखी और हैरान भी थी कि शामीर इससे शादी करने के लिए राफ़ी कैसे हुआ। नूर को जब इस बात का पता चला तो वो इस बात को कहकर काफ़ी खुश और हया की शादी का सुनकर काफ़ी एक्साइटेड भी थी। इसकी अकेली एक ही तो दोस्त थी और वो थी हया, और उसके बहुत से अरमान थे जो इसे हया की शादी पर पूरे करने थे। वो शामीर को शुरू से ही बहुत अच्छा समझती थी और वो जानती थी कि शामीर शाहजैन से बहुत मुख्तलिफ है। मुख साहिब डिस्चार्ज होकर घर आ गए थे और अब उनकी तबीयत भी काफ़ी सिनम्बेल चुकी थी। उन्होंने इस वीकेंड पर शामीर की फैमिली को घर बुलाया था ताकि जल्द अज जल्द तारीख तय कर सकें। हया ने नूर को काल की इसके घर में सुबह से तैयारियां हो रही थीं। आज शामीर की फैमिली न आना था। हया नूर से बातें कर रही थी। नूर मैं काफी परेशान और कन्फ्यूज्ड हूं, इसने हाँ कैसे कर दी, मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं खुश हूं या उदास। हया अल्लाह पर भरोसा रखो, सब बेहतर होगा, तुम्हें खुश होना चाहिए, अल्लाह ने तुम्हारी दुआएं सुन ले हैं, शामीर मिल रहा है तुम्हें, वो भी मुहर्रम बन के यही चाहती थी ना तुम। अब फजूल कुछ मत सोचो, शादी जिंदगी में एक बार होती है, एंजॉय करो। अच्छा नूर, तुम आज आ रही हो मेरे घर, मुझे नहीं पता, अगर तुम ना आई तो मैं तुमसे बात नहीं करोगी और तुम्हें अपनी शादी पर भी नहीं बुलाओगी। मैं बिन बुलाए आ जाओगी हया मैडम, नूर ने कहा तो वो दोनों हंस दें। मैं कोशिश करूंगी आने की, ये कहकर नूर फोन बंद कर चुकी थी। नूर शुक्र है तुम आ गई, वो लोग भी बस आने वाले होंगे, अब बुलाएं और हम ना आएं ऐसा हो सकता है, नूर ने कहा तो हया बोली बस बस ज्यादा नहीं, इतना फोर्स करने पर आई हो तुम। और वो दोनों हया के कमरे की जानिब बढ़ गईं। मेहमान आ चुके थे जिसमें शाहजैन खान साहिब और सकीना बेगम थे, जबकि शामीर को उन लोगों ने घर पर रहने का बोला था। सब बड़े ड्राइंग रूम में बैठे शादी की तारीख ताहा कर रहे थे, जबकि शाहजैन भी वही एक तरफ सोफे पर बैठा था और एक हफ्ते बाद की तारीख इक्के दी गई थी। सब बड़े बैठे बातें कर रहे थे कि शाहजैन को कॉल आई और वो कॉल सुनने बाहर की जानिब चला गया।
अभी वो कॉल सुनकर वापस आ रहा था कि इसे हया और नूर की आवाजें सुनाई दें तो बेइख्तियारी में इसकी कदम वही रुक गए। वो उनकी बातें सुनने लगा। नूर जो मुसलसल हया को शामीर का नाम लेकर चिढ़ा रही थी तो हया बोली, अब तुम शराफत से चुप हो जाओ वरना मैंने शहरियार भाई को फोन करके कहना है कि वो तुम्हें आज ही रुखसत करवा कर ले जाएं क्योंकि कि तुम्हें उनकी बहुत याद सताती है और तुम हर वक्त उनके ख्यालों में खोई रहती हो और हमें बहुत तंग करती हो। हया तो नूर को चुप करवाने के लिए पत्ता नहीं किया क्या बोल गई थी। खबरदार हया की बच्ची, जो तुमने ऐसा कुछ भी किया तो मैं तुम्हें कच्चा चबा जाऊंगी। इसकी बात पर हया और जिया ने जोरदार कहकहा लगाया। शाहज़ैन जो बाहर खड़ा उनकी बातें सुन रहा था, इसको नूर का नाम किसी और के साथ मंसूब होते देख बहुत गुस्सा आया और जलन का एहसास हुआ, जबकि इसका दिल चीख चीख कर यह बात इससे कहता था कि वो पहले दिन से ही नूर से मोहब्बत करता ही, मगर उसने बदला की आस में इस सब को मानने से इनकार कर दिया था। लेकिन आज नूर का नाम किसी और के साथ सुनकर इसे जो तकलीफ हुई थी, इसने इसे घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया था और इसे एहसास हुआ था कि वो नूर से मोहब्बत करता है। इसने जो किया वो बहुत गलत था, मगर अब बहुत देर हो चुकी थी। शाहज़ैन के किए की मुआफ़ी इसके वालिदैन सबसे मांग चुके थे, तो अब सब इसे ऐसे ट्रीट करते थे कि वो सब भूल गए हैं। शादी की तैयारियां दोनों घरों में अपने ज़ोरों शोर से जारी थीं। सब लोग तैयारियों में मसरूफ थे। हया बहुत परेशान थी कि शामीर का रवैया शादी के बाद उसके साथ पता नहीं कैसा हो। आज का दिन काफी अफरा तफरी से शुरू हो था क्योंकि कल मेहंदी थी और सब ही बहुत मसरूफ थे, जबकि नूर भी सुबह से हया के घर पर ही थी। शादी का जोड़ा लेने नूर और हया को शामीर के साथ जाना था। सकीना बेगम काम काफी होने की वजह से साथ न गई थी। जोड़े उनके ही डिजाइन किए हुए थे। वो चाहती थी हया सब अपनी पसंद का ले। शामीर ने पहले तो जाने से इनकार कर दिया था, लेकिन सकीना बेगम के बहुत असरार करने पर वो साथ जाने को तैयार हो गया था। वो बाहर गाड़ी में बैठा हया और नूर का वेट कर रहा था। नूर को कॉल करके इसने अपने आने की इत्तला दी थी। अभी इसे बैठे हुए पांच मिनट ही गुजरे थे कि हया, जिसने गाउन पहना हुआ था, साथ नूर भी थी। हया ने हिजाब और रखा था। नूर जल्दी से गाड़ी की पिछली सीट का दरवाज़ा खोलकर इसमें बैठ गई, जबकि हया भी नूर के साथ बैठने लगी तो नूर ने दरवाज़ा बंद कर दिया और बोली कि हया तुम शामीर भाई के साथ ही बैठो, अच्छा थोड़ी लगता है हम दोनों पीछे बैठें। शामीर भाई हमारे ड्राइवर थोड़ी हैं। हया को मजबूरना शामीर के साथ फ्रंट सीट पर बैठना पड़ा। इसने बैठते ही शामीर को धीमे लहजे में सलाम किया तो शामीर जो पहले इसका हुलिया और अब उसके इतने धीमे लहजे को देखकर हैरत ज़दा था, अपनी हैरत को छुपाते हुए सर्द मेहरी में जवाब दिया और गाड़ी आगे बढ़ा दी।
शामीर भाई हमें तो कुछ पसंद नहीं आ रहा, अब ही कुछ देखे ना, नूर ने कहा। तो शामीर नूर की बात पर चौंका और कहा कि मैं तो, नूर ने कहा जी आप, और वैसे भी हया ने आपके साथ रहना है तो अब तो आप की पसंद ही चलेगी, और हंसने लगी। शामीर ने एक लहंगा जो उसकी नजरों के सामने अचानक ही आया था और खूबसूरत भी बहुत, वो ले लिया था। तुम लोगों ने कुछ खाना है? शामीर ने नूर से पूछा। हया भी साथ ही थी तो हया ने कहा कि नहीं, अब बस घर चली, बहुत देर हो चुकी है। पहले ही इसको शामीर का वक्त ज़ाय करना अच्छा नहीं लग रहा था। शामीर के रवैया से वो जान गई थी कि इसको जबरदस्ती भेजा गया है। मेहंदी। आज मेहंदी थी, सब लोग सुबह से तैयारियों में मसरूफ थे। मेहंदी का फंक्शन मुख हाउस में रखा गया था एक साथ। अभी ब्यूटिशियन हया को तैयार कर रही थी। हया तैयार हो चुकी थी। हया ने खुद को आईने में देखा तो कुछ देर के लिए देखती ही रह गई। इतने में नूर भी वहां आ गई। हया को देखते ही नूर ने कहा, माशाअल्लाह हमारी दुल्हन तो बहुत प्यारी लग रही है। हया ने पीले रंग का कामवाल फराक जो के पैरों तक आता था, साथ में सब्ज रंग का दोपट्टा ओढ़ने, लाइट मेकअप और फूलों के जेवर और हाथों में गजरे पहन रखे थे। बाल खोले वो बहुत है प्यारी लग रही थी। आयशा बेगम कमरे में दाखिल हुई। लड़कियों जल्दी करो, हया को बाहर ले आओ, और हया को प्यार किया और दिल ही दिल में इसकी नजर उतारी और बहुत सी दुआएं भी दीं। हया को बहुत सी लड़कियां लाल दोपट्टे की छांव में ला रही थी, जबकि नूर और जिया एक तरफ, हिरा और इज़े हया की दूसरी तरफ थी। हया फूलों की रविश पर चलती हुई लान में दाखिल हुई तो सबकी नजरें बेसाख्ता हया पर उठीं और सब देखते ही रह गए। बिलाशुबा वो बहुत प्यारी लग रही थी। शामीर जो सच पर पीले रंग का कुर्ता और सफेद पाजामा पहने बैठा, बालों को जेल से सीट किए हुए वो बहुत खूबसूरत लग रहा था। शामीर की नजर जब हया पर पड़ी तो वो कुछ लम्हे मबावत सा होकर हया को देखता रह गया, लेकिन कुछ देर बाद इसने संभल कर ये बावर कराते हुए कि वो हया से नफरत करता है, अपनी नजरों का जाविया बदल लिया। जब हया स्टेज के करीब पहुंची तो शाहजैन ने शामीर को कहा कि उठो भाई, भाभी का हाथ पकड़ के स्टेज पर लाओ। तो शामीर ने शाहजैन को घूर के देखा और और सबकी नजरें खुद पर महसूस करके हया का हाथ थामा और इसे स्टेज पर चढ़ने में मदद दी और वो दोनों वहां रखे सोफा पर विराजमान हो गए। सब ने बारी बारी स्टेज है या कर हया और शामीर को मेहंदी लगाई। शहरियार की फैमिली भी अनवाटेड थी और वहां मौजूद थी। नूर अपनी कुछ दोस्तों के साथ वहां खड़ी लड़कों को देख रही थी जो बेडेंगी तरीके से भंगड़ा डाल रहे थे, जिनमें शाहजैन सबसे आगे था। शाहजैन पर काफी लड़कियों की नजर थी, वो बहुत प्यारा लग रहा था, जिसमें इसकी कजिन सारा भी थी जो इसे काफी पसंद करती थी, मगर शाहजैन को इसमें कोई दिलचस्पी नहीं थी। चुल्लू चुल्लू यार, बस अब हम लोग मिलकर अंताक्षरी खेलते हैं, फरहाद और जिया की इज्जत थी। उनकी इज्जत पर सब लड़के एक तरफ जबकि लड़कियां दूसरी तरफ बैठ गई थी।
शहरियार जो सबसे आखिर में फरहाद के बहुत इसरार करने पे आया था, लड़कों की तरफ बैठने के बजाय जिया ने इसे नूर के पास बैठा दिया था। नूर तो हैरत से शहरियार को देख रही थी और शर्म से इसने नजरें झुका ली थी, जबकि शहरियार ने सबके सामने अपने तासुरात नॉर्मल ही रखे थे। नूर निशा से काफी ज्यादा खूबसूरत थी, मगर मोहब्बत शहरियार को निशा से ही थी। शाहजैन जो कब से बैठा ये सब देख रहा था, नूर को शहरियार के साथ बैठा देख इससे बर्दाश्त न हो और वो वहां से उठकर चला गया। नूर आपी, नूर आपी, आपको वो आंटी बुला रही हैं। बच्चा नूर से ये कह रहा था कि इसके हाथ में मौजूद जूस अचानक से ही नूर की कपड़ों पर गिर गया। ओहे हे हे ओहे हे सॉरी आपी, ये कहते ही बच्चा भाग गया। नूर जो परेशानी से अपने कपड़ों को देख रही थी अब वहां से उठी और ऊपर हया के कमरे की जानिब जाने लगी ताकि कपड़े चेंज कर सके। इन लोगों को कहकर कि तुम लोग अपनी गेम स्टार्ट रखो, मैं अभी आती हूँ। शाहजैन ने नूर को हया के कमरे की जानिब जाता देखा तो वो भी इसके पीछे चल दिया। नूर अभी कमरे में पहुंची ही थी कि इसे अपने पीछे से दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ आई। नूर का सांस वही रुक गया, वो घबरा गई थी। इसने पीछे मुड़ के देखा तो शाहजैन को अपने सामने खड़ा देखकर हैरान हुई और गुस्सा से बोली, तुम तुम यहाँ क्या कर रहे हो? तो शाहजैन पर सुकून सा आगे बढ़ा और उसके मुकाबिल जा खड़ा हुआ। दूर हटो, जाओ यहाँ से। नूर चलाकर बोली, तुम्हें यहाँ किसी ने देख लिया तो एक और अजाब बन जाएगा मेरे लिए। क्यों कर रहे हो ये सब? अपना बदला ले चुके हो ना तुम मुझसे, तो फिर आखिर क्या चाहते हो? तुम जाओ यहाँ से। तो शाहजैन ढिटाई से मुस्कुराया और बोला कि नूर बीबी, तुम्हें यह गलत फहमी क्यों है कि मैं तुम्हारे कहने पर यहाँ से चला जाऊंगा? मैं यहाँ से इस वक्त तक नहीं जाऊंगा जब तक मैं जो बात यहाँ करने आया हूँ वो मुकम्मल ना कर लूं। वो शहरियार क्यों बैठा था तुम्हारे साथ? वो होता कौन है तुम्हारे साथ इस तरह बैठने वाला? तुम पागल हो गए हो शाहजैन, वो अगर मेरे साथ नहीं बैठेगा तो क्या तुम बैठोगे? तुम्हारी इत्तला के लिए अर्ज है कि मेरी इससे मंगनी हो चुकी है और बहुत जल्द शादी भी है, तुम शायद भूल सीन रहे हो और वो पूरा हक रखता है मेरे साथ बैठने का। शाहजैन नूर की बात पर बहुत मुश्किल से अपना गुस्सा कंट्रोल किया। नूर प्लीज तुम इस शादी से इनकार कर दो, प्लीज मुझे मुआफ कर दो। मैं अपने बदला की आग में इतना अंधा हो गया था कि अपने दिल को फरामोश कर दिया जो सिर्फ तुम्हारे लिए धड़कता है। मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ, मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता। नूर प्लीज मैं तुम्हें किसी और के साथ हरगिज बर्दाश्त नहीं कर सकता और ना मैं ये होने दूंगा कि तुम किसी और की हो जाओ। नूर जो नम आंखों से इसे देख रही थी बोली, मैं तुमसे नफरत करती हूँ, मैं तुम्हारे साथ किसी किस्म का कोई ताल्लुक नहीं रखना चाहती। मैं तुमसे नफरत करती हूँ, इतनी नफरत कि तुम्हारी शक्ल भी देखना पसंद ना करूँ। चले जाओ यहाँ से। शाहजैन कुछ लम्हे इसे देखता रहा और कुछ कहे बगैर वहां से चला गया, जबकि नूर उसके जाने के बाद फूट फूट कर रो दी। नूर की बच्ची कहाँ रह गई है अजो बारात स्पेशल।
अभी वो नूर के बारे में सोच रही थी कि नूर इसे अंदर से बाहर आती दिखाई दी और हया ने इसको अपने पास बुलाया और इसे कहा कि अब तुम यहीं बैठो, कहाँ गुम हो जाती हो नूर। फिर जब तक मेहंदी का फंक्शन खत्म न हुआ वही हया के पास ही रही। मेहंदी पे सब ने काफी हिला गला किया था और काफी धूमधाम से सारी रस्मों को सर अंजाम दिया था। चिल्लू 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 लड़कियों बारात आ गई है। ब्राइडल रूम में मौजूद हया के पास बैठी लड़कियों को किसी ने आकर बताया तो वो सब वहां चली गई। तभी नूर भी वहां आई और हया को हया को देखा और बोला कि वाह बेवा, हमारी दुल्हन तो बड़ी प्यारी लग रही है, आज तो खैर नहीं शामीर भाई की। शामीर हाल के अंदर दाखिल हुआ। लड़कियों ने इस पर फूल बरसा कर उसका इस्तकबाल किया। शामीर जो कि काले रंग की शेरवानी में मलबूस किसी रियासत के शहजादे से कम नहीं लग रहा था, वो बहुत ही प्यारा लग रहा था, जबकि देखने वालों की तो इस पर से नजरें ही नहीं हट रही थीं। शाहजैन जिसकी नजरें मुसलसल नूर तलाश कर रही थी, नूर जो कि हया के पास थी वो इसे कहीं नजर न आई। शाहजैन नीले रंग की शलवार कमीज के साथ पांव में पेशावरी चप्पल पहने वालों को जेल से सीट किए और कंधों पर क्रीम कलर की चादर फैलाए बहुत ही वजी लग रहा था और बहुत सी लड़कियों की नजरें इस पर थीं। निकाह मुबारक हो हया, नूर ने हया से बोला। निकाह हो चुका था, हया को ले आओ नूर जिया तुम लोग अब। हया को के, के नूर जिया और कुछ लड़कियां आ चुकी थीं। शामीर ने जब हया को देखा तो वो कुछ देर अर्द गिर्द का होश भुलाए मबहूत सा इसे देखता ही रह गया। हया नूर मारोन रंग के लहंगे के साथ गोल्डन रंग की चोली में मलबूस थी, जिस पर बहुत हैवी और खूबसूरत नगीनों का काम किया गया था और फुल मेकअप किए वो क़यामत ढा रही थी। अब वो दोनों एक साथ बैठे थे। काफी लोगों की रश्क और हसद भरी नजरें उन दोनों पर थीं, जबकि मुख साहिब बहुत खुश थे। जिया जो दूध पिलाई के लिए नूर और बाकी लड़कियों के साथ स्टेज पर मौजूद थी, वही शाहजैन और बाकी लड़के भी खड़े थे। एक लाख चाहिए हमें, जिया बोली तो शाहजैन हंसा और कहा कि हा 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 कभी नहीं। शामीर जो चुपचाप सब देख रहा था, नूर अब शामीर से मुखातिब हुई, शामीर भाई इतनी अच्छी लड़की हमारी लेकर जा रहे, आखिर इतना हक तो बनता है हमारा, क्यों भाई लड़कियों? नूर ने कहा तो सब ने शोर मचाया, जबकि शाहजैन इसकी बात सुनकर जेब से चेक बुक निकाल कर बोला, ये लो जितने दिल आए लिख लो। इसने नूर की तरफ चेक बढ़ाया, जबकि नूर ने इसे इग्नोर करते हुए इसके हाथ से चेक ना थामा, जबकि जिया ने वो इसके हाथ से फौरन के लिया। अब फिर लड़कियों ने शोर मचाया था। बहुत सारी रस्मों के बाद अब रुखसती का वक्त आ चुका था। नूर और जिया तो बहुत रोई थी, जबकि फरहाद भी हया को मिलकर रो दिया था। हया भी मुख साहिब को मिलते वक्त रो दी थी। भाई मेरी दोस्त का बहुत ख्याल रखिएगा, नूर ने कहा था। हया रुखसत होकर खान विलाज आ चुकी थी। फूलों से सजे कमरे में बेड पर बैठी वो शामीर का इंतजार कर रही थी। शामीर जो कि काफी देर बाद कमरे में आया था, जब इसे दरवाजा खिलने की आवाज आई इसने चौंक कर दरवाजे की तरफ देखा और शामीर को सामने देखकर नजरें झुका ले। इसका दिल ये सोचकर बहुत तेजी से धड़क रहा था कि शामीर का रवैया इसके साथ कैसा होगा।
शामीर जो इस सब से बहुत उकता गया था गुस्सा से आगे बढ़ा और शेरवानी उतार कर सोफे पर फेंक दी और वार्डरोब से दूसरे कपड़े निकाल कर बाथरूम की जानिब बढ़ गया। जब वो फ्रेश होकर बाहर निकला तो हया को वैसे ही बैठा देखकर इसे बहुत गुस्सा आया। इसने गुस्सा से हया की तरफ देखा और बोला कि अपना ये ड्रामा अब बंद करो और उठकर कपड़े तब्दील करो, और हाँ मुझसे किसी किस्म की कोई उम्मीद न रखना, मैंने सिर्फ और सिर्फ अपने बाबा की वजह से की है। ये कहते हुए वो बेड की एक तरफ लेट गया। हया जो उसके रवैया से सख्त परेशान हुई थी वहां से उठी और ड्रेसिंग के सामने खड़े होकर अपना जेवर उतारने लगी और बेआवाज रो दी। कपड़े निकाल कर वो बाथरूम में जाकर खूब रोई थी। आ अल्लाह, ये कैसी आजमाइश मिल गई है, मेरी मोहब्बत मुझे मिल तो गई मगर ये नफरत वो रो रही थी। कपड़े तब्दील करके वो बाहर आई और अब वहां कमरे में रखे सोफे पर लेट गई। इसकी आंख कब लग गई इसे पत्ता ना चला। सुबह जब शामीर की आंख खिली तो उसकी नजर हया पर पड़ी जो बेड की साइड पर नमाज पढ़ रही थी। इसने हैरानगी से हया को देखा और खुद वहां से उठकर वजू करके नमाज पढ़ने के लिए चला गया। तुम हया जो पार कर छोड़ देना और आपसी पर इसे के करहाल में आ जाना। सकीना बेगम जो शामीर से मुखातिब थीं, शामीर ने इस बात में सर हिलाया। हया कमरे में बैठी थी कि शामीर अंदर आया और कहा, अगर अपने सामान तैयार कर लिया हो तो चलें। पता नहीं मामा को क्या मसला है, वो खुद क्यों नहीं जाती तुम्हारे साथ, मैं तो तंग आ गया हूं इस सब से अब। हया का दिल किया कि वो रू दे और बोले कि ना करते अब शादी, मगर वो चुप रही। वो इसे पार्लर छोड़कर अब वापस घर आ गया था। शामीर भाई यार अपने तैयार नहीं होना किया, कुछ तो ख्याल करें, आपका वलीमा है यार, चलें उठी अब, फिर भाभी को भी तो लेके आना है, हम लोग तैयार हैं और अब बस जाने लगे, आप लोग भी वही आ जाइएगा। हया सिल्वर कलर की फुल काम वाली मैक्सी पहने हुए थी। तुम तैयार हो चुकी हो तो बाहर आ जाओ, शामीर की काल थी। हया बाहर गई तो शामीर को गाड़ी के पास खड़ा देखा जो हया को ही देख रहा था। हया का पांव मुड़ा था और वो गिरने ही लगी थी कि शामीर ने आकर इसे अपनी बाहों में थामा। देखकर नहीं चल सकती थी तुम किया। हया ने इसकी बात का कोई जवाब ना दिया। वो दोनों गाड़ी में बैठे हाल की जानिब रवाना थे, जबकि हया दिल में सोच रही थी कि ये मुझसे आखिर इतनी नफरत क्यों करते हैं। वो दोनों अंदर दाखिल हुए तो दाखिल होते ही उन पर फूलों की बरसात होने लगी और साथ ही गाना चलने लगा। मिले हो तुम हमको बड़े नसीबों से, चराया है मैंने किस्मत की लकीरों से। शामीर जो कि ब्लू कलर का डिनर सूट पहने हुए था। सब लोगों की नजरें उन पर थीं। बिलाशुबा उनकी जोड़ी बहुत कमाल थी। वो दोनों अब स्टेज पर एक साथ बैठे थे। नूर हया के पास आई, जिया फरहाद सभी वहां थे और हया से बातों में मसरूफ थे।
हया की बच्ची तुम तो मुझे भूल ही गई, वहां जाके एक काल तक नहीं की, नूर ने हया से कहा तो सब हंस दिए। नूर ने काले रंग का लांग फराक पहना हुआ था, बाल खिले थे, लाइट मेक और हाथों में गजरे पहने हुए थे। वो बहुत प्यारी लग रही थी। नूर बेटा कहाँ हो तुम, जरा उधर आओ, फातिमा बेगम से मिल लो, वो तुम्हें ढूंढ रही है, हयात बेगम ने नूर से कहा। शाहजैन की नज़र जब नूर पर पड़ी तो वो इसे देखता ही रह गया। इसने नूर को फातिमा बेगम के पास जाता देखा। नूर वहां गई उनसे और चौधरी साहिब से मिली, जबकि शहरियार भी वही बैठा था जिसने काले रंग की शलवार कमीज पहनी हुई थी। शाहजैन की नज़र जब इस पर पड़ी तो वो नूर और शहरियार की सीएम ड्रेसिंग देखकर बहुत हैरान हुआ और गुस्सा भी, इसे बहुत जलन भी हो रही थी कि इन दोनों ने सोचकर एक जैसी ड्रेसिंग की है, जबकि ये तो महज एक इत्तेफाक था जिसकी ना नूर को खबर थी ना ही शहरियार को। शहरियार को किसी की कॉल आई थी और वो कॉल सुनने के लिए वहां से उठकर साइड पर गया था। शामीर भाई आज तो आप हमारे साथ चिल गए हमारे घर, जिया ने कहा तो शामीर ने जवाब दिया किस खुशी में? हाँ हाँ के जाओ, उनको वैसे भी हमें बहुत तंग करते हैं, ये शाहजैन बोला था। शामीर ने हया को कह दिया था कि वो इसके साथ मुख हाउस नहीं जाएगा। हया को तो उसकी बात सुन कूकर बहुत दुख हुआ, वो चुप रही। शामीर में बाबा मामा को तो इनकार नहीं कर सकती, अब खुद ही उनको बता देना कि अब नहीं जाएंगे। हया की बात पर शामीर को बहुत गुस्सा आया था, मगर फिर मजबूरना इसे मुख हाउस जाना पड़ा। सब लोगों के साथ काफी देर वो लाउनच में बैठे बातें करते रहे। शामीर को हया के घर वाले बहुत अच्छे लगे थे, इस सब अपने से लगे थे। वो वहां आना तो नहीं चाहता था, मगर फिर सब में ऐसे घुल मिल गया था और कुछ देर के लिए तो वो हया से अपनी नफरत सब भूल गया था। हया शामीर को अब नींद आई होगी, तुम इसे कमरे में ले जाओ, आयशा बेगम ने कहा। तो वो दोनों उठकर कमरे की जानिब चल दिए। शामीर कपड़े तब्दील करके बेड पर लेटा अपने मोबाइल में मसरूफ हो गया था, जबकि हया शीशा के सामने खड़ी अपने जेवर उतार रही थी। इसका दोपट्टा साइड पर पड़ा था। हया ने जेवर उतार कर अपने बालों में से सारी पेंस निकाली। इसके लंबे घने बाल किसी आबशार की तरह कमर पर फैल गए। शामीर की नज़र जब हया पर पड़ी तो वो नज़र झपकाए बगैर इसे देखने लगा। हया ने जब किसी नज़रों की तपश महसूस की तो पीछे देखा तो शामीर ने नज़रों का जाविया बदल लिया। हया अब कपड़े तब्दील करने चली गई। उनकी शादी को तकरीबन एक महीना हो चुका था। शामीर का रुया हया के साथ बहुत बुरा रहा था पिछले दिनों, और वो अब भी हया से हर बात पे गुस्से होता था, जिसकी वजह से वो बहुत दिल बर्दाशा हो जाती थी। नूर के घर में इन दिनों उसकी शादी की तैयारियां चल रही थीं, जबकि शाहजैन तो आजकल कहीं अपनी दुनिया में ही गुम रहता था। शामीर जो लैपटॉप किसी काम में मसरूफ था, तभी हया चाय लेकर उसके इसके पास आई और शामीर से बोली अब की चाय? तो इसने कहा कितनी बार कहा है तुमने, क्या करो ये दिखावे क्यों करती हो, ये सब तुम्हें लगता है ऐसा करने से मुझे तुम से मोहब्बत हो जाएगी तो तुम गलत हो। शामीर ये मेरा फर्ज है। ओ जस्ट शट के पे हाथ मारा कि जाओ इसे।
चाय हया के हाथ पर गिर गई थी। हया जलन की वजह से कराही। शामीर ने जल्दी से हया का हाथ देखा जो जलन की वजह से लाल हो गया था और हया की आंखों में ज़ब्त के बावजूद आंसू आ गए थे। सॉरी हया, मेरा मकसद तुम्हें तकलीफ देना नहीं था। इसने हया के हाथ पर एक मिनट लगाई और नौनी से के आंसू अपनी पूरों पर चुन लिए और खुद वहां से उठकर बाहर की तरफ चला गया, जबकि हया इसके कभी धूप कभी छांव जैसे रूप को देखकर हैरान थी। अब वो सोच रही थी कि कैसा इंसान है, दर्द भी खुद देता है और मरहम भी। शामीर, तुम पागल हो गए हो, वो खुद से मुखातिब था। ये हो किया गया है तुम्हें, तुम ऐसे तो नहीं थे, वो अपने ऐसे रवैया है शर्मिंदा था। हेलो शामीर भाई, अस्सलाम वालेकुम। नूर ने शामीर को कॉल की थी। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हो नूर? मैं ठीक हूं, अब तो भूल ही गए हैं, अब की कोई साली भी है, अब कैसे हैं, हया कैसी है? मैं ठीक हूं, हया भी ठीक है, शामीर ने कहा। वो तो अब याद ही नहीं करती मुझे, सब भूल गए हैं। नहीं नहीं नूर, ऐसी को हज बात नहीं। अच्छा शामीर भाई सुने, आज रात को आप लोगों ने हमारे घर आना है डिनर पर, बस कोई बहाना नहीं चलेगा। हया को के कर जरूर आइएगा वरना मैं नाराज हो जाऊंगी अब से। अच्छा ठीक है, तुम हया को भी कह दो कॉल करके कि वो तैयार हो जाए, मैं इसे ऑफिस से वापसी पर ले लूंगा। तो हया को अब बोले ना बीवी अब की है मेरी थोड़ा। शामीर भाई अब भी ना चली, अब अल्लाह हाफिज, में इंतजार करूंगी अब दोनों का। शामीर जल्दी ही घर आ गया था। अब वो हया को ही ढूंढते हुए कमरे में आया तो वो सो रही थी। उफ if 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 ये मैडम तो सो रही है, अब ये कौन सा टाइम है सोने का, अब इसे कैसे उठाऊं? शामीर बेड की तरफ तरफ बढ़ा, उसकी नजर हया के हाथ पर पड़ी जो चाय गिरने की वजह से अब निशान पड़ चुका था। हया सोते हुए बहुत प्यारी लग रही थी। शामीर इसे देख रहा था और कुछ सोच रहा था और फिर वहां से उठ गया। हया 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 मैडम उठ जाओ अब, शामीर ने जोर से बोला था। क्या है शामीर, सोने देना, वैसे भी अपने कौन सा मुझे उठा के मुझसे प्यार की बातें करनी है, हर वक्त सड़े ही रहते हैं मेरे साथ, पता नहीं ऐसी कौन सी दुश्मनी है मुझसे, ऐसी भी क्या नफरत। वैसे इतनी बुरी भी नहीं हूं मैं जितना अपने समझा हुआ, हर वक्त हट करते हैं मुझे। हया जो नींद में ये सब बोले जा रही थी, शामीर सुनकर हैरान था। फिर जोर से बोला, हया उठो। इस बार उसकी आवाज कुछ ज्यादा ही तेज थी। हया डर कर उठ बैठी। क्या हुआ शामीर, अब कब आए, कुछ चाहिए आपको? शामीर जो अब इसे देख रहा था वो बहुत हैरान सा इसे देख रहा था। क्या हुआ, कुछ बोले? हया बोली। हाँ तुम तैयार हो जाओ। मैं तैयार हो जाऊं, लेकिन क्यों इतने सवाल क्यों करती हो हो तुम?
हया फिर सवालिया नजरों से इसकी तरफ देखने लगी। तैयार हो जाओ, नूर के घर जाना है डिनर पे। अच्छा ठीक है, लेकिन मैं किसके साथ जाऊंगी? क्या मतलब किसके साथ जाओगी? मेरे साथ। हया जल्दी से उठी और अपने लंबे घने बाल समेटने लगी, जबकि शामीर मदहोश सा होकर उसके बाल देख रहा था। शामीर को हया अच्छी लगने लगी थी, जबकि वो इस बात को मानने से इनकार करता था। दिल ही दिल में मुसलसल अपने दिल की नफी कर रहा था। हया ने शामीर के लिए ब्लैक शलवार सूट निकाल कर बेड पर रखा और अपना सूट निकाल कर वॉशरूम की जानिब चली गई, जबकि शामीर वही सोफे पर बैठा था। वो जब वापस आई तो शामीर इसे देखने लगा, जो सफ़ेद दूधिया रंगत पर खूबसूरत पैरों तक आती काम वाली फराक पहने थी और उसके सिया गीले बाल उसके चेहरे के गिर्द झोल रहे थे। शामीर बामुश्किल नजरें हटाता बाथरूम की जानिब बढ़ गया। जब वो फ्रेश होकर बाहर आया तो हया मुकम्मल तैयार हो चुकी थी और सोफे पर बैठी इसका इंतजार कर रही थी। शामीर ने इसे देखा तो देखता ही रह गया, जो गहरी काली आंखों में काजल डाले, मस्कारा और होंठों पर लाल रंग की लिपस्टिक लगाए, चेहरे के गिर्द सियाह हिजाब किए क़यामत ढा रही थी। शामीर, जिसने खुद से ये वादा किया था कि, कि वो हया को कभी अपनी बीवी तस्लीम नहीं करेगा, इसको अपने वो सारे वादे टूटते हुए महसूस हुए जो वो खुद से कर चुका था। इसने खुद को कंपोज किया और आईना के सामने खड़े होकर बाल बनाने लगा। बहुत सा परफ्यूम लगाने के बाद अब वो अपनी घड़ी ढूंढ रहा था। घड़ी न मिलने पर इसने हया से पूछा तो हया ने ड्रेसिंग के ड्रास से उठाकर इसे दी और शामीर को देखकर दिल ही दिल में इसकी नजर उतारी, क्योंकि वो लग ही इतना प्यारा रहा था। वो दोनों एक साथ सीढ़ियों से नीचे उतर रहे थे। सकीना बेगम जो लाउंज में बैठी थी, उनकी नजर दोनों पर पड़ी तो देखकर फौरन माशाअल्लाह बोला और उन दोनों की जोड़ी को सराहा। बिलाशुबा वो दोनों एक साथ बहुत खूबसूरत लग रहे थे। वो सब लोग लाउंज में बैठे में बैठे बातें कर रहे थे। तभी हयात बेगम हया को बताया कि इन लोगों ने नूर की शादी की तारीख तय कर दी है, जो कि आज से ठीक पंद्रह दिन के बाद की थी। हया को ये सुनकर बहुत खुशी हुई थी, जबकि नूर की आंखें शादी के नाम पर वीरा सी हो गई थीं, जो शामीर ने गौर से देखी थी और शाहजैन को दिल ही दिल में मुखातिब करके कहा, तुम बहुत बदनसीब हो जिसने इतनी खूबसूरत और अच्छी लड़की को ठुकराया और दिल दिखाया इसका। हया आप ही बहुत मजे करेंगे नूर की शादी पर। तभी फरहाद बोला, हाँ हाँ क्यों नहीं, जरूर, आखिर मेरी इकलौती दोस्त की शादी है। इतनी ही देर में मुलाजमा ने खाना लगने की इत्तला दी तो वो सब उठकर डाइनिंग टेबल की तरफ चले गए। शामीर के बिल्कुल सामने ही हया बैठी थी और शामीर की नजरें बार बार हया के चेहरे का तवाफ कर रही थी, जबकि इसको अपना दिल हया की गहरी काली काजल से लबरेज आंखों में डूबता हुआ महसूस हुआ, जबकि हया इसके मुसलसल देखने से कंफ्यूज हो रही थी। खाना खाने के बाद चाय का जोर चला। नूर और हया वहां से उठकर अब हया के कमरे में चली गई थी। नूर, तुम खुश होना इससे शादी से? हया, मेरे माँ बाप खुश हैं, मुझे अपनी खुशी का नहीं, बस मैं भी खुश हूं अगर वो खुश हैं तो। शहरियार भाई से बात होती है तुम्हारी?
नहीं, मेरी कभी उनसे बात नहीं हुई, बस फातिमा आंटी आती हैं तो उनका जिक्र करती रहती हैं। चुल्लू में करो देती हो बात। नहीं हया, रहने दो, जब शादी होगी तो बात भी हो जाएगी। तुम बताओ शामीर भाई कैसे हैं, उनका रवैया कैसा है तुम्हारे साथ? हया ने कुछ सोचते हुए जवाब दिया, अच्छे हैं, ठीक है रवैया भी। उन लोगों ने बहुत सी बातें की एक दूसरे से। अब वो लोग नीचे आए तो शामीर ने हया से कहा कि हया घर चली, तो हया ने इस बात में सर हिलाया और वो लोग सबसे मिलकर गाड़ी में बैठ गए। गाड़ी में मुसलसल खामोशी थी, जबकि बाहर का मौसम बहुत खूबसूरत था। आसमान पर बादल छाए हुए थे, ठंडी हवा चल रही थी। हया का दिल आइसक्रीम खाने का किया को हुआ तो इसने शामीर से कहा कि मुझे आइसक्रीम खानी है, तो शामीर ने कहा कि इतने ख़राब मौसम में तुम आइसक्रीम खाकर बीमार हो जाओगी। तो हया ज़िद करने लगी कि मुझे आइसक्रीम खानी है, मैं कोई इनकार नहीं सुनोगी, हाँ अगर आप नहीं खिलाना चाहते तो कोई बात नहीं, और मुंह बनाकर बैठ गई। शामीर ने गाड़ी आइसक्रीम पार्लर के पास रोक और हया से इसका फेवरेट फ्लेवर पूछा तो इसने कहा चॉकलेट। शामीर हैरान हुआ क्योंकि इसका फेवरेट फ्लेवर भी चॉकलेट ही था। गाड़ी में आकर बैठा तो उसके हाथ में आइसक्रीम के साथ गजरे भी थे। इसने आइसक्रीम हया को दी और गजरे डैशबोर्ड पर रख दिए। बाकी सारा रास्ता खामोशी से गुजरा था, जबकि हया तो आइसक्रीम खाने में मसरूफ हो गई थी और शामीर भी। नूर तुम्हें रोजाना देखता हूँ यार, इतनी बातें करता हूँ तुमसे, तुम जवाब ही नहीं देती मेरी किसी बात का, इतनी नाराज हो गई हो मुझसे। नूर अपने शाज़ैन से, शाज़ैन जो नूर की तस्वीर से मुखातिब था, जो इस के फोन में इसके वॉलपेपर पर लगी हुई थी। नूर तुम सिर्फ मेरी हो, सिर्फ मेरी, मैं तुम्हें कभी किसी और का होते नहीं देख सकता, तुम मोहब्बत हो मेरी, सिर्फ मेरी। इसकी आंखें नम थीं। हया जो सोफे पर बैठी मुसलसल सोचों में गुम थी। शामीर कमरे में दाखिल हुआ तो इसके हाथ में वही करे थे जो इसने हया के लिए खरीदे थे, लेकिन देने से कतरा रहा था। अब वो अपने दिल के आगे बेबस हो चुका था जो हया से मोहब्बत करने लगा था। इसने फैसला कर लिया था कि वो हया से अपनी मोहब्बत का इजहार कर देगा। वो हया के सामने कारपेट पर बैठ गया। हया जो कि अपनी सोचों में गुम थी चौंक कर इसे देखा जो कि बोलने के लिए अल्फाज तलाश कर रहा था। हया मुझे नहीं मालूम कि ये कब हुआ, लेकिन मैं खुद को बहुत बेइख्तियार समझने लगा हूँ, मुझे तुमसे मोहब्बत हो गई है। हया मेरा दिल तुम्हारे नाम पर धड़कता है। हया प्लीज मुझे मुआफ कर दो, मैंने आज तक तुम्हारे साथ जो भी किया मैं शर्मिंदा हूँ, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। हया तुम बीवी हो मेरी। और उसका यूथ थाम कर गजरे इसके हाथ में पहनाए। हया जो बेयकीनी से इसे देख रही थी, इसकी बातों पर उसकी आंखों में आंसू आ गए थे। हया शामीर के गिले लग गई। शामीर हया को अपनी मोहब्बत की बारिश में भिगोने लगा। हया को आज इसकी मोहब्बत मिल गई थी, वो बहुत खुश थी। शामीर ने हया को बदल दिया था, इसकी मोहब्बत ने इसको शामीर का कर दिया था और आज हया की मोहब्बत जीत गई थी। वो सब एक साथ बैठे डाइनिंग टेबल पर नाश्ता कर रहे थे। दिन कैसे गुजरे पत्ता ही ना चला। मामा मैंने कॉल कर दी थी, हया को आ जाएगी वो शामीर भाई के साथ, नूर ने कहा।
शामीर मुझे भी साथ ले जाएं और नूर के घर तक तो छोड़ दें, हया ने शामीर से कहा। नूर के घर क्यों, खैरियत तो है बेटा? सकीना बेगम बोली, जी जी आंटी, वो नूर की शादी है ना, तो इसी सिलसिले में शॉपिंग के लिए जाना है। नूर की शादी? शाहजैन बोला तो सब इसे देखने लगे। कब है शादी? आपने बताया ही नहीं भाभी, एक हफ्ता ही रह गया है बस, हया ने हैरानी से इसे देखते हुए कहा। फिर एक खामोशी छा गई। चिल्लू हया मैं छोड़ दूंगा तुम्हें, तुम सामान ले आओ अपना। वो दोनों गाड़ी में बैठे बातें कर रहे थे। हया नूर खुश है इस शादी से? शामीर अब हया से मुखातिब था। जी खुश है। हिममम अच्छा कब तक आऊं तुम्हें लेने? शामीर बोला। मैं आपको कॉल कर दूंगी फरी होके, अभी तो गई भी नहीं हूं और वापसी की भी फिक्र हो रही जनाब को। हाँ ना मेरी जान, अब तुम्हारे बगैर दिल नहीं लगता, शामीर बोला तो हया मुस्करा दी। नूर का घर आ चुका था। शामीर भाई चाय तो पीते जाएं। नहीं नूर, मुझे देर हो रही पे ऑफिस से चाय वापसी है पक्का, वो ये कहता हुआ अब गाड़ी की तरफ बढ़ गया। लड़कियों और कितनी देर करोगी? चिल्लू भाई जल्दी जाऊंगी तभी जल्दी आऊंगी ना, उम्मी बस निकल रहे हैं, चली अब, फरहाद ने बोला तो हया और नूर ने कहा जी चिल्लू। वो तीनों गाड़ी में बैठकर माल की तरफ रवाना थे। आप ही मैं आप लोगों को छोड़ के चला जाऊंगा, फिर शॉपिंग करके मुझे वापसी पर कॉल करके बुला लीजिएगा, फरहाद ने नूर से कहा तो इसने इस बात में सर हिलाया। बहुत सारी शॉपिंग करने के बाद हया बोली, नूर मुझे तो बहुत भूख लग रही है, चिल्लू यहाँ करीब में ही एक अच्छा रेस्टोरेंट है, कुछ खा लेते हैं। इतने सारे सामान कर मैं तो उठा के ही थक गई हूँ, नूर बोली तो हया हंसनी लगी। याद है नूर, एक बार तुमने ऐसे ही सामान उठाया था और तुम शाहजैन से टकरा गई थी और फिर तुमने इस बेचारे कर कितनी सुनाई थी। शाहजैन के नाम पर नूर खामोश हो गई थी, जबकि हया को पता ही ना चला कि वो क्या बोल गई। बाद में इसे एहसास हुआ कि इसे शाहजैन का जिक्र नहीं करना चाहिए था। मुझे लगता है आज नूर ने मुझे सारा दिन ऐसे ही भूखा रखना है, हया की बात सुनकर नूर बोली, चुल्लू भाई चुल्लू खाते हैं कुछ। वो दोनों खाने में मसरूफ थी। नूर को कब से कोई लड़का घूरे जा रहा था, जबकि नूर तो काफी परेशान सी बैठी थी और गुस्सा भी। शाहजैन जो वहां अपने किसी दोस्त के साथ आया था, नूर और हया को वहां देखकर हैरान हुआ, मगर जब उसकी नज़र इस लड़के है गई जो नूर को कब से अजीब नज़रों से देख रहा था, इससे ये बर्दाश्त ना हुआ और उसके पास जाकर इससे लड़ने लगा और इसे मारने लगा। हिम्मत कैसे हुई तेरी, बता शाहजैन, क्या हुआ, क्यों मार रहा है इसे? इसका दोस्त इसे छुवाने के लिए आगे बढ़ा। हया तो हैरान थी और शाहजैन पागल हो गए हो, जान लोगे अब इसकी क्या? हया आगे बढ़कर बोली, हाँ जान से मार दूंगा, हिम्मत कैसे हुई इसकी। नूर जो कब से ये सब देख रही थी बोली, शट अप शाहजैन, बस करो, छोड़ो इसे, तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है क्या? शाहजैन इसकी आवाज पर रुका था। शाहजैन के दोस्त ने इस लड़के को वहां से भेज दिया। नूर वो तुम हैं, वो मुझे किया शाहजैन क्यों करते हो ये सब तुम? हया जो इन दोनों को देख रही थी शाहजैन से बोली कि क्या हुआ शाहजैन, क्यों लड़ रहे थी इससे तुम?
भाभी वो नूर को कब से घोर रहा था, इसकी हिम्मत कैसे हुई? नूर अब रू देने को थी। हया चिल्लू बहुत देर हो चुकी है। नूर हमें तो फरहाद ने लेने आना है ना। भाभी मैं छोड़ दूं आप लोगों को? शाहजैन ने उनकी बातें सुनकर हया से कहा। नहीं कोई ज़रूरत नहीं, हम खुद चले जाएंगे, नूर बोली। तो शाहजैन ने कहा कि हया में मेरी भाभी है और मैं नहीं चाहता मेरे होते हुए वो टैक्सी या ऑटो में जाए। अब शाहजैन ने ये जान बोझ के बोला था। हया तुम जाओ उसके साथ, भाभी की बहुत फिक्र हो रही। नूर की बात पर वो मुस्कुराया था। शाहजैन फरहाद बस आने ही वाला होगा, हम तब तक इंतजार कर लेंगे, तुम अपने दोस्त के साथ आए हो जाओ उसके पास। अब नूर जो अपने मोबाइल में मसरूफ बैठी थी, इस पर एक नज़र डालता हुआ वो दूसरी टेबल पर जा बैठा। इसका दोस्त जो सारा मामला सिनिम्बेल कर मैनेजर से माजरत करके अब इसके पास आके बैठा था। शाहजैन की नज़रें अभी भी नूर पर ही थीं। फरहाद और कितना वेट करें हम, कब आओगे तुम आपी? बस दो मिनट, और ये कहकर इसने कॉल काट दी। शाहजैन अगर मोहब्बत ही करते थे तो फिर ये सब क्यों किया तुमने? हया जो दिल ही दिल में शाहजैन से मुखातिब थी। वो लोग घर आ चुके थे। अब हया ने शामीर को कॉल कर दी थी कि वो इसे लेने आ जाए। अब वो दोनों बातों में मसरूफ थी। नूर काफी परेशान थी। हया जानती थी कि वो क्यों परेशान है, मगर इस वक्त इसने चुप रहना ही मुनासिब समझा था। शामीर भी आ गया था। उन सब लोगों ने मिलकर खाना खाया था और अब वो सबसे मिलकर घर की तरफ रवाना थे। शामीर आज पता है क्या हुआ? हया शामीर से बोली तो क्या हो? शामीर ने पूछा तो हया ने सारा वाक़े इसे सुना दिया। पता नहीं अब क्या चाहता है ये लड़का, मुझे तो उसकी समझ नहीं आती। तो आप लोग शादी क्यों नहीं कर देते? अब शाहजैन की हया शामीर से बोली, हाँ मैं करूंगा मामा से बात, लेकिन वो हमारी कहाँ सुनता है, अपनी ही करता है। हम मम हया बोली। तभी हया की नज़र रास्ते में एक गोल गप्पे वाले की रेड़ी पर पड़ी तो इसने कहा, रुकी रुकी शामीर, गोल गप्पे वो देखें, खाने हैं मुझे, चली ना उठी जाएं, गोल गप्पे लेकर आएं। शामीर हया को हैरानी से देखने लगा, वो कैसे इस पर बच्चों की तरह हुक्म चला रही थी। उठी भी शामीर, मुझे क्या देख रहे हैं? देख रहा हूं कोई इतना प्यारा और मासूम कैसे हो सकता है। तारीफें बाद में कीजिएगा, पहले गोल गप्पे। हया की बात पर शामीर ने कहकहा लगाया, अच्छा भाई जा रहा हूं। गोल गप्पों की प्लेट लाकर इसने हया को दी, अब भी खाए ना। नहीं हया, मुझे नहीं पसंद। अरे ऐसे नहीं पसंद, उधर आए मैं खिलाती हूं। गोल गप्पा उठा कि इसने अब शामीर के मुंह में डाला था। उफ अल्लाह, इतनी मिर्चें, तौबा, हया कैसे खा लेती हो ये सब पानी। उफ हया शामीर को इस तरह देखकर हंसने लगी थी। नूर आपी चली आए आपको आइसक्रीम खुलाने के चिल्लू, अब भी क्या याद करेंगी शादी के बाद के इतना अच्छा भाई था मेरा फरहाद। नूर उसकी बात पर हंस दी और बोली, हाँ हाँ अच्छे से जानती हूँ, इतने अच्छे के बच्चे। चली ना अब अपने पैसों से खिलाऊंगा, टेंशन ना लें, चली भी।
अच्छा भाई चलो तुम जाओ गाड़ी में, मैं अपना बैग लेके आती हूँ। वो दोनों आइसक्रीम पार्लर में बैठे थे, बातें कर रहे थे, तभी नूर की नज़र शहरियार पर पड़ी जो किसी लड़की के साथ वहां मौजूद था। वो लड़की निशा थी और वो दोनों हंस हंस के एक दूसरे से बातें कर रहे थे। रात को बेड पर लेटी वो उन्हीं सोचों में गुम थी कि कौन होगी वो लड़की और शहरियार के साथ क्या कर रही थी, वो भी इतनी रात को। रात के किस पहर उसकी आंख लग गई थी इसे मालूम न था। फातिमा बेगम आज नूर के घर आई थी और शादी और मेहंदी का जोड़ा दे गई थी। इसे फातिमा बेगम ने नूर से कहा था कि वो अपनी पसंद का जोड़ा ले आए जाकर, लेकिन इसने ये कहकर मना कर दिया था कि आंटी अब जो पसंद करेंगी वही ठीक है। आज नूर के घर ढोलकी थी। हया को शामीर ने नूर के घर पर छोड़ दिया था, जबकि जिया और नूर की बाकी दोस्त सब वही मौजूद थे। जिया तुम तो बड़ी कोजी लग रही हो, फरहाद ने जिया से कहा तो वो इसे गुस्सा से देखने लगी। तो तुम कौन सा किसी फिल्म के हीरो लग रहे हो आए बड़े, जिया बोली तो फरहाद इसकी बात पर हंसने लगा। हीरो से कम भी नहीं लग रहा, यहाँ जितनी भी लड़कियां हैं सब मरती हैं मुझ पर। ओ बस बस मिस्टर, ये सब आपकी खुश फहमियां हैं, ये कहते हुए वो वहां से उठकर चली गई, जबकि फरहाद हंसने लगा। सब खुश थे, सब ने काफी हिला गला किया था, जबकि नूर काफी परेशान थी शहरियार की वजह से। सुबह से घर में तैयारियां चल रही थीं, आज मेहंदी थी, तकरीबन सब ही बहुत मसरूफ थे। शहरियार ने बहुत कोशिशें की कि किसी तरह शादी रुक जाए, मगर उसकी किसी ने सुनी और चौधरी साहिब ने तो ये भी कह दिया था कि अगर तुमने ये शादी ना की तो मैं तुम्हें जायदाद से आग कर दूंगा, तुम्हें तुम्हारी पसंद से शादी हरगिज नहीं करने दूंगा। आखिर शहरियार को मजबूरना उनकी बात मानना पड़ी और अब वो बेजार सा स्टेज पर बैठा नूर का इंतजार कर रहा था कि जल्दी से इस झंझट से जान छोटे। अभी शहरियार अपनी सोचों में गुम था कि इसे नूर सामने से आती दिखाई दी, जो पीले रंग की कमीज के साथ सब्ज रंग का गरारा और गुलाबी रंग का दोपट्टा सर पर नफासत से सीट किए और फूलों का जेवर पहने बहुत ही खूबसूरत और मासूम लग रही थी। एक लम्हा को तो शहरियार भी इसको मदविश होकर देखने पर मजबूर हो गया। जब वो स्टेज के नजदीक पहुंची तो शहरियार ने इसका हाथ पकड़कर इसकर स्टेज पर चढ़ने में मदद दी और अब वो दोनों एक साथ वहां रखे सोफे पर बैठ गए। शाहजैन जो बड़ी खुशी खुशी नूर की मेहंदी में आया था, अब शहरियार को नूर के इतना करीब बैठा देखकर शाहजैन को अपनी आंखें जलती हुई महसूस हुई और वो एक लम्हा नूर को जी भर के तरसी हुई नजरों से देखने के बाद बाहर की तरफ निकलता चला गया, क्योंकि वो अपनी मोहब्बत को किसी और के साथ बर्दाश्त ना कर सकता था। उधर मेरे अरमान कफन पहन लेंगे, उधर उनके हाथों है मेहंदी लगेगी। शामीर जो कब से हया को ढूंढ रहा था, हया इसे एक टेबल के पास कुछ औरतों से बातें करती हुई नजर आई तो इसने फरहाद से बोलकर हया को एक साइड पर आने का कहा।
थोड़ी देर बाद इसे हया अपनी तरफ आती दिखाई दी, जो लाल रंग के फराक के साथ सब्ज रंग का गरारह पहने सर पर हिजाब के साथ खूबसूरत सा बिंदिया सीट किए, जो कि आधे माथे को छुपा गया था। कोई अप्सरा लग रही थी, जबकि शामीर को इसे देखकर लगा आज इसे फिर से हया से इश्क हो गया है। लोग दुनिया घूमते हैं खुद को बहलाने के लिए। एक शख्स में सिमट आया है जहां मेरा शामीर अब ठीक तो हैं, अपने मुझे इतनी जल्दी में क्यों बुलवाया, सब खैरियत है? हाँ मेरी जान सब ठीक है, मुझे तुम्हें कुछ देना था। शामीर ने अपने हाथ में पकड़े गजरे हया के हाथों में पहना दिए और फिर उसके हाथ चूम लिए। हया तो जैसे खुद में सिमट सी गई थी। पहले सब बड़ों ने मेहंदी लगाई थी, इसे बाद कपल्स ने मेहंदी लगाई, जबकि हया और शामीर ने भी मेहंदी लगाई। सब लड़कियां मेहंदी लगवा रही थी। शामीर और हया एक साथ खड़े थे तो शामीर ने कहा, हया तुम भी मेहंदी लगवाओ और मेरा नाम भी लिखवा है। हया तो फौरन जाके मेहंदी लगवाने लगी, पर किसी अनजान नंबर से ब्लैंक मैसेज मौसूल हुआ जो इसने इग्नोर कर दिया था। सारी रात परेशानी में इसे नींद न आई थी, एक अजीब सी बेचैनी थी। फजर की आजान हो रही थी, इसे एकदम से नूर की बात याद आई थी। मैं नमाज पढ़ रही हूं, अब तुम भी नमाज पढ़ को। शाहजैन मुस्कुराया, उठा और वजू करके मस्जिद में चला गया। आज वो रुदिया था, कभी ना रोने वाला आज रुदिया था। आज इसकी बारात थी, नूर और शहरियार की शादी। हया को सुबह ही शामीर ने ऑफिस जाते वक्त नूर के घर छोड़ दिया था। सब बहुत खुश थे, हर तरफ हलचल मची हुई थी। नूर काफी परेशान सी थी, से लगता था कि शहरियार की जिंदगी में कोई और है और इस दिन इसने कोई लड़की भी इसके साथ देखी थी। हया ने नूर को यह कहकर तसल्ली दी थी कि इसे अगर कोई और पसंद होती तो वो तुमसे शादी के लिए हाँ ना करता। इन दोनों को पार्लर फरहाद ने छोड़ दिया था, जबकि पार्लर से वापसी हाल में पहुंचाने की जिम्मेदारी शामीर की थी। हया तैयार हो चुकी थी। नूर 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 को ब्यूटिशियन अभी ज्वेलरी पहना रही थी। हया ने नूर को देखकर बेसाख्ता माशाअल्लाह कहा, जो कि फुल काम वाले लहंगे में तैयार हुए। सर पर भारी काम वाला दोपट्टा सीट किए, कोहनियों तक मेहंदी लगाए और हाथों में कांच की चूड़ियां पहने बहुत ही ज्यादा खूबसूरत लग रही थी। हया अपनी ज्वेलरी घर भूल आई थी। नूर नूर तुम यहां रुको, मैं ज्वेलरी लेकर आती हूं। हया जो अब ज्वेलरी लेने जा चुकी थी क्योंकि घर नजदीक था तो वो अकेले ही चले गई थी। हया जब वापस आई तो नूर को वहां ना पाकर उसने पार्लर वाली से पूछा कि नूर कहाँ है। उनको तो कोई लेने आ गया था, उनको कॉल आई थी और वो चली गईं। ऐसे कैसे चली गई, मुझे बता तो देती कॉल करके। नूर भी ना अजीब पागल के हया अब शामीर को कॉल करने लगी थी। थोड़ी देर में शामीर आया तो वो दोनों हाल की जानिब रवाना हो गए। वो अंधेरे कमरे में बैठी इधर उधर बाहर जाने का रास्ता देख रही थी। जब इसे कोई तरीका कोई रास्ता ना मिला तो वो चलाने लगी, हेल्प हेल्प कोई है प्लीज मुझे निकाली यहां से, प्लीज हेल्प। और रही थी। उम्मी बाबा उफ फ फ फ फ फ सब क्या सोचेंगे, मुझे निकालो प्लीज, मेरी शादी है आज, सब मीर इंतजार कर रहे हैं, प्लीज हेल्प प्लीज। तभी थोड़ी देर में दरवाजा खुला था, कोई औरत अंदर दाखिल हुई।
सुनो लड़की, उठो, तैयार हो जाओ, साहिब ने कहा है तुम्हें पंद्रह मिनट में तैयार करके बाहर ले आओ, मौलवी साहिब आ रहे हैं, निकाह है तुम्हारा। नूर तो रोने लगी, मुझे नहीं करना कोई निकाह, तुम कौन हो, मुझे मेरे घर छोड़कर आओ। ज्यादा होशियारी करने की जरूरत नहीं है, साहिब ने कहा है कि होशियारी की तो वो तुम्हारे भाई को जान से मार देंगे। फरहाद नूर के मुंह से निकला। फरहाद कहाँ है, फरहाद बोलो, बताओ फरहाद कहाँ है। तभी औरत ने इसे एक वीडियो दिखाई जिसमें फरहाद कुर्सी पर रस्सी से बंधा हुआ बैठा था और उसके पास एक आदमी पिस्टल लिए इसे के सर की तरफ किए हुए खड़ा था। अगर तुमने कोई होशियारी किया, इनकार किया तो ये गोली तुम्हारे भाई पर चल जाएगी, उठो अब तैयार हो जाओ। नन नहीं, मेरे भाई को कुछ मत करना प्लीज, मैं कर लूंगी निकाह, मेरे भाई को कुछ मत करना प्लीज। वो रोने लगी थी। अब नूर को वो अब तैयार कर रही थी। तैयार तो वो थी पहले ही, बस इसका हुलिया जो बिगड़ चुका था वो अब वो ठीक किया जा रहा था। उफ मेरे अल्लाह, ये क्या हो रहा है, कौन है वो जो ये सब कर रहा? फरहाद अल्लाह जी, फरहाद को कुछ ना हो, वो रो रही थी। अब है जो कि अभी शामीर के साथ घर पर पहुंची थी। शामीर वहां ही मेहमानों के पास रुक गया था। हया अब स्टेज की तरफ जाने लगी। बारात आ चुकी थी। हया हया बेटा आ गई तुम, नूर कहाँ है, तुम इतना लेट क्यों हो गए हो, देखो सब मेहमान आ गए हैं, भाई ले आओ अब नूर को। हयात बेगम जो हया से मुखातिब थी। हया तो हैरानगी से अब हयात बेगम को देख रही थी। आंटी वो नूर, वो नूर क्या हया बोलो, नूर तो आ गई थी पहले ही, ऐसे कैसे आ गई थी, वो तुम्हारे साथ गई थी तो अकेली कैसे आ गई वो? आंटी मुझे तो पार्लर वाली ने कहा था कि इसे काल आई है और वो जा चुकी है शायद फरहाद के साथ। बेटा वो तो नहीं आई। हयात बेगम तो बहुत परेशान हो गई थीं। अब वो रू देने को थी। आंटी अब परेशान ना हो, मैं शामीर से करवाती हूं पत्ता। फरहाद भी कहीं नजर नहीं आ रहा, सब सुनकर परेशान हो गए थे। भाभी कहाँ रह गई नूर, जल्दी करे ना, देर हो रही है। फातिमा बेगम अब हयात बेगम से मुखातिब थीं। बस वो पार्लर में तैयार होने पर जर देर हो गई। आपको पता है फिर बच्चियां हैं, आजकल पता नहीं कौन कौन से फैशन उनके। हयात बेगम ने अब झूठ बोला था। शामीर ने सब जगह पत्ता करवा लिया था मगर अभी तक कोई पता ना चला था। नूर नहीं मिल रही, फरहाद भी नहीं मिल रहा। शामीर ने आके सबको बताया था। शहरियार जो अब सब कुछ कब से देख रहा था तो इसे कुछ गड़बड़ लगी तो उठकर शामीर के पास गया और कहा कि कहाँ है नूर, भाग गई है क्या वो? शट अप शहरियार, ये कैसी बातें कर रहे हो तुम, पागल हो गए हो, नूर ऐसी लड़की नहीं है। शामीर ने अब गुस्सा से बोला था। निकाह के लिए वो घंघट निकाल के बैठी थी। लड़के का नाम सुनकर वो हैरान रह गई थी। आपको ये निकाह कबूल है? वो खामोश थी। तभी किसी ने इसे झंझोड़ा था। आपको निकाह कबूल है, एक बार फिर से बोला गया था। वो चुप रही।
तुम्हें मेरी बात याद है, इसी औरत ने अब उसके कान में कहा था। फरहाद वो सोच रही थी, फरहाद कबूल है, निकाह हो चुका था। बाबा चली बस बहुत हो गया, इन लोगों का ड्रामा मुझे नहीं करनी ये शादी, वो भाग गई है, शहरियार चौधरी साहिब से मुखातिब था। नहीं बेटा नूर ऐसी नहीं है, सिद्दीकी साहिब बोले थे। मुआफ कीजिएगा भाई साहिब, मुझे नहीं लगता हमें अब और यहां रुकना चाहिए, चौधरी साहिब ने सिद्दीकी साहिब से कहा था। अब वो लोग भी जा चुके थे, सब परेशान से बैठे थे। मेहमान तो तरह तरह की बातें कर रहे थे, अब सब परेशान थे। तभी फरहाद वहां आया था। नूर कहाँ है फरहाद? वो आपी आपी वो आ रही हैं, कहाँ है? क्या मतलब कहाँ से आ रही है, कहाँ थे तुम? शामीर ने फरहाद से पूछा। शाहजैन भाई, शाहजैन भाई और आपी का निकाह हो गया। वायना शामीर ने कहा। क्या कह रहे हो तुम, होश में तो हो? जी भाई मैं ठीक कह रहा हूं। शहरियार जो उसकी बात सुनकर वापस आया था। मैं ना कहा था ना भाग गई है वो, हा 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 हा। अब शहरियार हंसने लगा था। इससे आगे एक लफ्ज और ना बोलना तुम अपने इस गंदी जबान से, वरना मैं तुम्हारा वो हाल करूंगा कि तुम याद रखोगे। शाहजैन बोला था। शामीर ने शाहजैन को देखते हुए गुस्सा से बोला तो शाहजैन बोला आप चुप रहें और तुम तुम तो कुछ ना बोलो शहरियार, वरना मैं वरना तुम किया। शाहजैन सिद्दीकी साहिब जो कब से चुप खड़े थे अब बोले थे, वरना तुम किया। अरे वो नूर भी तुम्हारे साथ मिल गई, कहीं का नहीं छोड़ा इसने मुझे। अंकल प्लीज नूर को कुछ मत कहीं, नूर का कोई कसूर नहीं, जो भी किया है मैंने किया है, मैंने इसे ब्लैकमेल करके निकाह किया कि अगर इसने इनकार किया तो मैं फरहाद को जान से मार दूंगा। बाबा हाँ ऐसा ही है, नूर आपी की कोई गलती नहीं, बंद करो अपना ये ड्रामा, झूठ बोल रहे हो तुम। शहरियार बोला था वो नूर भी ऐसी ही है, वो भी तुम्हारे साथ मिली हुई बदकिरदार है। अंकल मैं आपको कुछ सुनाना चाहता हूं। शहरियार तुम तो जरूर सुन के जाना। तभी इसने कोई वॉइस जो रिकॉर्ड की हुई थी चलाई थी। निशा मैंने बहुत मनाया है, बाबा नहीं मान रहे, पर मेरा तुमसे वादा है, मैं शादी के बाद ही इस नूर को डाइवर्स दे दूंगा, तुम फिक्र मत करो। शारिया के तो सुनकर होश की आड़ गए थे, बिलाशुबा ये शहरियार की आवाज थी और सब लोग पहचान भी गए थे। अब तुम जा सकते हो शहरियार, शाहजैन ने बोला था। सब हैरान थे। चौधरी साहिब जो अब सिद्दीकी साहिब से माजरत करके जा चुके थे। नूर कहाँ है? हयात बेगम अब शाहजैन से मुखातिब थीं। गाड़ी में है, हया भाभी को भेजें, इसे ले आए, ये लें गाड़ी की चाबियां। ये तुमने अच्छा नहीं किया शाहजैन, तुमने क्या किया ये? शामीर जो शाहजैन से मुखातिब था, भाई आप ऐसे क्यों कह रही है?
अंकल प्लीज मुझे मुआफ कर दी। शाहजैन जो अब सिद्दीकी साहिब से बात कर रहा था, अंकल मैंने नूर की मेहंदी पर शहरियार को बात करते हुए सुन लिया था, अगर मैं आप लोगों को बताता तो आप मेरा यकीन न करते, पहले जो मैं न किया वो बहुत गलत था, मैं आज भी शर्मिंदा हूं इस पर। अंकल मैं ये सब न करता, लेकिन हालात ने मुझे मजबूर कर दिया था। वो लड़का नूर को डाइवर्स दे देता, इसकी जिंदगी खराब हो जाती, और वैसे भी मैं नूर को बहुत चाहता हूं, मैं इसे इज्जत से अपनाना चाहता था। अंकल प्लीज मुझे मुआफ कर दी अब। भाई साहिब हम शाहजैन की इस हरकत पर बहुत शर्मिंदा हैं। खान साहिब ने सिद्दीकी साहिब से बोला, इसको अपनी गलती का एहसास है, वही काफी है। हयात बेगम रुखसती की तैयारी करें अब अब मैं जरा मेहमानों को देख लूं। ये कहते हुए वो वहां से उठकर चले गए। हया फरहाद, फरहाद कैसा है? हया मुझे इसकी बहुत फिक्र हो रही है। नूर तुम अंदर तो चिल्लू। फरहाद ठीक है, मुझे नहीं जाना, मुझे नहीं देखनी इसकी शक्ल। किसकी शक्ल नूर? इस शाहजैन की, वो बहुत बुरा है। हया नूर अब रोने लगी थी। वो कमरे में बैठी इस शख्स का इंतजार कर रही थी। इसे लगता था इस शख्स ने इसकी जिंदगी खराब कर दी है और पता नहीं उसके माँ बाप ने कैसे इसको भेज दिया इसके पास। मैं अंदर आ सकती हूं? हया कमरे में दाखिल हुई थी। हिम मम्मी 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 नूर ने जवाब दिया। नूर परेशान हो। नूर अब शाहजैन वैसा नहीं रहा, वो बहुत बदल गया है। नूर उसको अपनी गलती का एहसास है और शायद जितनी मोहब्बत वो तुमसे करता है शायद ही कोई और करता। वो शहरियार, वो शहरियार तो बिल्कुल भी नहीं, वो तुम्हारे काबिल ही नहीं था। नूर शाहजैन ने तुम्हारी जिंदगी बचाई है। नूर सब पिछली बातें भुला दो, एक नई जिंदगी शुरू करो। वो बस हया की बातें सुन रही थी। चुल्लू सही, अब मैं चलती हूं, किसी चीज की जरूरत हो तो बताना मुझे, और हां मेरी बातों पर गौर जरूर करना। नूर अभी बैठी कुछ सोच रही थी कि इसे दरवाज़ा खिलने की आवाज आई। इसने एक नज़र दरवाजे की तरफ देखा। शाहजैन को वहां देखकर इसने मुंह फेर लिया। शाहजैन जो कि डर डर के अपना हाल बुरा किया हुआ था कि नूर का रवैया, वो आके नूर के साथ बैठने ही लगा था कि शाहजैन मेरे साथ बैठने की जरूरत नहीं, मुझसे दूर रहें प्लीज। नूर प्लीज मुझे मुआफ कर दो प्लीज, मैं मुआफ नहीं कर सकती आपको, और प्लीज यहां से दूर चले जाएं वरना मैं उठ के हया के पास चली जाऊंगी। नूर तुम पागल हो, हया के पास बच्ची हो क्या, वो क्या सोचेगी, तो जाए यहां से, वहां सोफे पर बैठें जाके। निशा जैन अब वहां से उठा और अपनी अलमारी में से कुछ निकालने लगा था। एक बहुत ही प्यारा नेकलेस जो कि डायमंड का स्पेशल इसने नूर के लिए लिया था। ये लो नूर, तुम्हारी मुंह दिखाई। अब समझते क्या है, खुद को जबरदस्ती शादी करवा ली तो मैं आपकी बीवी बन गई हूं, और प्लीज मुझे आपकी दी हुई किसी भी चीज की जरूरत नहीं, प्लीज ये आप अपने पास रखें।
शाहजैन जो अब नूर के गुस्सा को देख के डर गया था, इसने वो नेकलेस वापस दोबारा अलमारी में रख दिया था और खुद जाकर सोफा पर बैठ गया था। नूर ने तो अभी तक चेंज भी नहीं किया था। शाहजैन जो अब अपनी आंखें बंद किए लेटा था, नूर को लगा कि वो सो गया है। नूर सब कुछ सोच के रोने लगी थी, अब कि ऐसा क्यों हुआ। रोते रोते इसे कब नींद आई इसे पत्ता ही ना चला था। नूर की आंख अचानक ही खिली तो इसने देखा कि शाहजैन नमाज पढ़ रहा है। शाहजैन का रुख दूसरी तरफ था जिससे वो नूर को ना देख सका। नूर ने टाइम देखा तो अभी तीन बजे थी, ये नमाज का वक्त तो ना था, ये तो नमाज भी नहीं पढ़ता था और फिर तहज्जुद। वो कुछ सोचने लगी और अपनी आंखें बंद कर ले। अब फजर की आजान होने लगी थी। रूरू के नूर के सर में दर्द हो गया था। वो उठी तो देखा शाहजैन कमरे में नहीं था। इसने दिल ही दिल में शुक्र है बोला और अलमारी से कुछ कपड़े निकाल कर वाशरूम की तरफ चली गई। चेंज करके वजू करने के बाद वो फजर की नमाज पढ़ने लगी। शाहजैन जब कमरे में दाखिल हुआ तो नूर कर नमाज पढ़ता देख वो मुस्करा दिया, जो ऐसे दोपट्टा लपेटे बैठी बहुत ही प्यारी और मासूम लग रही थी। अब शाहजैन दिल ही दिल में बोला, हाय ये कमबख्त मोहब्बत किसी दिन जान लेगी मेरी। नमाज पढ़ के वो उठी थी कि शाहजैन को इस तरह देखकर डर गई और एकदम पीछे हट के दोबारा बेड पर बैठ गई। डर तो ऐसे रही हो जैसे कोई इंसान ना हो, मैं हैवान हूं। इसने नूर से कहा तो नूर बोली, हैवान से कम भी नहीं। नूर के इस जुमले ने शाहजैन को काफी हर्ट किया था। अब वो चुपचाप जाके सोफा पर बैठ गया। शामीर उठी, जल्दी करे, नमाज का वक्त खत्म हो रहा, आज क्या हो गया है आपको, रोजाना पहले मुझे उठाते हैं, आप अब आठ भी जाएं। वो उठकर हया को देखने लगा जो अब नमाज पढ़ के कुरान हाथ में उठाए पढ़ने लगी थी। जल्दी करें, जाएं, वजू करें, उठी शाबाश, पहले ही बहुत देर हो चुकी है। नूर बेटा अच्छे से तैयार हो कि आ जाओ नीचे, तुम्हारे पेरेंट्स ने आना है। सकीना बेगम जो नूर के पास बैठे उनसे बातें कर रही थी। शाहजैन सोफा पे बैठा उनको देख रहा था। अब नूर बेटा हो सके तो शाहजैन को मुआफ कर देना, नादानी में जो इससे गलती हुई बेटा इस पे शर्मिंदा है बहुत वो, और वो अब वैसा बिल्कुल नहीं रहा। नूर ने उनकी तरफ देखकर इस बात में सर हिलाया। चिल्लू उठो, अच्छे से तैयार हो। अब ये कहते हुए वो बाहर की तरफ चली गई। मैं क्यों तैयार हूं भला, जब मेरी मर्जी से शादी ही नहीं हुई। वो अब मुंह में बड़बड़ाने लगी थी, जबकि शाहजैन इसको यूं बड़बड़ाता देख जोर से हंसा था। जबकि शाहजैन को यूं हंसता देख नूर ने गुस्सा से इसकी तरफ देखा था। आज सुबह से हया की तबीयत खराब थी, लेकिन इसने शामीर को नहीं बताया ताकि वो परेशान ना हो। अभी वो वाशरूम से बाहर ही आई थी कि इसको बहुत जोर से चक्कर आया। अभी वो गिरने ही लगी थी कि शामीर जो आईना के सामने खड़ा होकर अपने बाल बना रहा था, जल्दी से हया को थाम लिया और उसको सोफे पर बिठाया और हया से परेशानी से पूछा कि हया क्या हुआ, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है? तो हया ने कहा कि शामीर अब परेशान ना हो, मैं ठीक हूं, बस थोड़ी तबीयत बोझल है। नहीं हया चिल्लू, मुझे तबीयत ठीक नहीं लग रही, चिल्लू हम डॉक्टर के पास चलते हैं। नूर के घर से फरहाद नाश्ता के कर आया हुआ था।
और वो सब लोग बैठे नाश्ता कर रहे थे जब शामीर ने सकीना बेगम को मुखातिब किया और कहा कि मामा आपके लिए खुशी की खबर है, अब दादी बनने वाली हैं, तो हया ने शर्म से सर झुका लिया। ये खबर सुनकर घर में खुशी का समा बंध गया, जबकि सकीना बेगम ने उठकर हया का माथा चूम लिया, जबकि नूर खुशी से हया के गिले लग गई, जबकि शामीर हया को मोहब्बत भरी नजरों से देख रहा था, जो कि सबकी बातें सुनकर शर्म से लाल हो रही थी। शाम में नूर और शाहजैन के वलीमे का फंक्शन बहुत शानदार तरीके से हुआ था और सब लोग बहुत खुश थे, जबकि नूर ने शाहजैन को बहुत बुरी तरह नज़रअंदाज किया, जिसकी वजह से शाहजैन को बहुत दुख हुआ, लेकिन ये सोचकर खुद को तसल्ली दी कि अभी नूर गुस्सा में है, कुछ वक्त तक वो सही हो जाएगी और मेरी मोहब्बत का यकीन ज़रूर करे। इसने अल्लाह से सच्चे दिल से से सच्चे दिल से दुआ की थी कि सब ठीक हो जाए। इसमें कोई शक नहीं था कि वो इससे बहुत मोहब्बत करता था। वक्त अपनी रफ्तार के साथ गुजर रहा था, जबकि नूर का रवैया शाहजैन के साथ वैसा ही था और वो किसी तरह भी शाहजैन को मुआफ करने के लिए तैयार नहीं थी। जबकि आज नूर का बर्थडे था और शाहजैन नूर के लिए स्पेशल सरप्राइज प्लान करने में मसरूफ था। है ये पूरा दूध खत्म करो प्लीज शामीर, मैंने और नहीं पीना, अब मुझे आइसक्रीम ला दे, मुझे आइसक्रीम खानी। जबकि शामीर इस तासुफ से देखता हुआ किचन में आइसक्रीम लेने के लिए चला गया। जब वो फरीज से आइसक्रीम लेने किचन में गया तो शाहजैन को वहां देखकर बहुत हैरान हुआ और हैरानगी से शाहजैन से पूछा, ये तुम कर क्या रहे हो शाहजैन? भाई आज नूर का बर्थडे है, मैं इसके लिए अपने हाथों से केक बना रहा हूं, बस ये तकरीबन बनने ही वाला है। मैं ये बनाकर बाहर से कुछ और सामान लेके आया, टाइम होने ही वाला है, बस अब किसी को कुछ मत बताना, स्पेशल नूर को, वरना मेरा सारा सरप्राइज खराब हो जाएगा। हा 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 हा, ये केक नूर खा लेगी, शामीर हंसा था। इतना अच्छा तो है भाई, इसको किया है। शामीर उसकी बात है पे हंसा था और उसका दिल रखने के लिए अपनी हंसी को कंट्रोल करता हुआ बोला कि हाँ हाँ बहुत अच्छा है, मैं तो बस तुमसे मज़ाक कर रहा था। अच्छा भाई अब मैं जाता हूं, बहुत देर हो रही है, अब प्लीज इसको फ्रिज में रख दें। ये कहता हुआ वो बाहर की तरफ चला गया। शामीर ने इसके लिए दिल से दुआ की थी कि इसका भाई हमेशा इसी तरह खुश रहे। नूर कमरे में बैठी गैर इरादी तौर पर शाहजैन के बारे में सोच रही कि पत्ता नहीं कहाँ गायब है ये। कब से इस सोच को झटक कर वो सोने के लिए लेटने ही लगी थी कि इसको साइड टेबल पर पड़ा लिपटा हुआ कोई कागज नजर आया। पहले तो इसने इसको हैरत से देखा और फिर इसको उठा लिया और पढ़ने लगी। इतने में इसे नीचे से आती हुई मुख्तलिफ आवाजें सुनाई दी और वो ये जाने के लिए कि ये कैसा शोर है नीचे की जानिब चली गई और शामीर के अल्फाज सुनकर साख्त सी रह गई थी, जो कि हया से कह रहा था कि शाहजैन का बहुत बुरा एक्सीडेंट हो गया है, हया हमें जल्द जल्द से वहां जाना होगा।
इसकी आंखों में आंसू थे। नूर को तो अपना सर चकराता हुआ महसूस हुआ, इसे अपने पाँव के नीचे से जमीन निकलती हुई महसूस हुई। चाहे जो भी था तो शाहजैन इसका शौहर, इसका मुहाफिज, इसका मुहर्रम जो इसे बेपनाह चाहता था। वो सब लोग इसे वक्त आईसीयू के बाहर डॉक्टर के बाहर आने का इंतजार कर रहे थे, जहां शाहजैन जिंदगी और मौत के बीच झोल रहा था। वो सब बहुत परेशान थे और शाहजैन की जिंदगी के लिए दुआएं कर रहे थे, जबकि नूर तो शाहजैन इस आखिरी खत के बारे में सोच रही थी जो इसने सिर्फ इसके लिए लिखा था और इसमें इसने अपने दिल की बातें कही थी। डीर नूर, मुझे नहीं पता कि आज मैं इतना मजबूर क्यों हो गया हूं कि आज अपने दिल की बात कहने के लिए कागज और कलम का सहारा ले रहा हूं। मैं ये बातें तुमसे रूबरू करना चाहता था, लेकिन शायद और इंतजार न कर सकूं और शायद वक्त और जिंदगी मुझे अपने जज्बात की अक्कासी करने का मौका ना दें। नूर, मैंने तुम्हारे साथ जो भी किया मैं इसके लिए बहुत ज्यादा शर्मिंदा हूं और मैं तुमसे इस चीज की मुआफी भी मांग चुका हूं। मैं जानता हूं मैंने जो किया वो बहुत गलत था। नूर में बदले की आग में अंधा हो चुका था, सही और गलत का फर्क भूल गया था, लेकिन मुझे बहुत इस बात का एहसास हो गया कि मैं गलत था। जब मैंने तुम्हारी मंगनी की बात सुनी तो मुझसे बर्दाश्त न हुआ और मुझे इस बात का एहसास हो गया कि मैं तुमसे कितनी मोहब्बत करता हूं। यह खबर सुन के मुझे ऐसा लगा कि जैसे मुझे किसी ने जलती हुई भट्ठी में डाल दिया। तुम्हारे बगैर मेरे दिन और रात जो गुजरे बहुत अजियत में गुजरे। तुम्हारे साथ ये सब करके मैं बिल्कुल भी खुश ना रहा, बल्कि मैं हर पल तड़पा हूं नूर, और एक बहुत बड़ी अजियत सही है, लेकिन नूर मैं तुम्हारे लिए सारी जिंदगी इस अजियत में रहने के लिए तैयार था, क्योंकि मोहब्बत हासिल करने का नाम नहीं बल्कि अपने महबूब की खुशी में खुश होने का नाम है। मैंने सोच लिया था कि अगर तुम्हारी खुशी शहरियार के साथ है तो मैं तुमसे दूर चला जाऊंगा और और अपनी सारी जिंदगी तुम्हारी मोहब्बत में गुजार दूंगा। नूर मैं सिर्फ हर हाल में तुम्हें खुश देखना चाहता था, लेकिन जब मैंने शहरियार को इसकी गर्लफ्रेंड के साथ बात करते हुए सुना तो मुझे अपना फैसला बदलना पड़ा, क्योंकि शहरियार के इरादे ठीक नहीं थे और मुझे जबरदस्ती तुम्हें अगवा करके तुमसे निकाह करना पड़ा। मैं तुम्हारी खुशी चाहता था। मुझे मेरी गलती का एहसास है। प्लीज नूर, अब हो सके तो मुझे मुआफ कर दो। मुझे नहीं पता कि मैं ये सब आज क्यों कह रहा हूं, लेकिन मैं अब जो मेरे दिल में है वो सब तुम्हें बता देना चाहता था, क्योंकि आज सुबह से मेरा दिल बहुत परेशान था और ऐसा लग रहा था कि अगर आज तुमसे अपने दिल की बातें नहीं कहीं तो फिर कभी नहीं कह सकूंगा। मुझे नहीं पता कि जिंदगी मुझे इस बात का मौका दे कि मैं तुम्हारे साथ एक अच्छी जिंदगी गुजार सकूंगा या नहीं। हो सके तो मुझे मुआफ कर दो। फ़कत तुम्हारा शाहजैन। ये सब बातें पढ़कर नूर फूट फूट कर रो दी थी। मैं कितनी बुरी हूं कि वो शख्स जो मुझसे इतनी मोहब्बत करता था मैं इसकी मोहब्बत को ही ना समझ सकी और उल्टा इससे नफरत करने लगी, जबकि मुआफ तो अल्लाह भी अपने बंदों को कर देता है। तो मैं क्या चीज हूं जिसने अपने शौहर को मुआफ न किया। मैं बहुत बुरी हूं अल्लाह जी, अब प्लीज मुझे मुआफ कर दें और मेरे शाहजैन को ठीक कर दें।
इसकी सोचों का तसलसल डॉक्टर की आवाज पर टूटा और जो खबर डॉक्टर ने उनको सुनाई थी इसको सुनकर सबके पांव तले से जमीन निकल गई और नूर को अपना सर चकराता हुआ महसूस हुआ और वो होश होश से बीगाना हो गई। जबकि सकीना बेगम शामीर के गिले लगकर फूट फूट कर रो दी, जबकि हया की हालत भी बाकी सब जैसी थी, जबकि खान साहिब शिकस्ता हाल में कुर्सी पर ढैसे गए। छह महीने बाद। काश शाहजैन तुम इस वक्त मेरे साथ मेरे साथ होते तो बहुत खुश होते, क्योंकि आज हया और शामीर भाई के हां दो जड़वा बेटे पैदा हुए। काश तुम इस वक्त साथ होते तो हमारी खुशी मुकम्मल होती, जो कि तुम्हारे बगैर अदुएवरी है। नूर की आंखें शाहजैन को सोचकर नम हो गईं। आज हया और नूर के घर पर सब मौजूद थे। सब लोग बहुत खुश थे। हया के बेटों के नाम रखे जा रहे थे जो कि हया और शामीर ने मिलकर रखे थे, वसीशा और वलीशा। सब बहुत खुश थे। नूर भी उन लोगों को देखकर उनकी खुशी में खुश थी। आप ही देखें अब के बच्चे तो अब पर गए हैं, जिया बोली तो फरहाद ने इसे टोकते हुए कहा कि नहीं यार पागल, जिया एक तो शामीर भाई की तरह है और एक हया बाजी की तरह। फरहाद की बात पर सब हंस दिए। चुल्लू नूर आओ भाई के रोम में लें चली बच्चों को, आखिर मेरा भाई भी तो देखे अपने भाई के बच्चे। शामीर ने नूर को कहा तो नूर ने उदास सी मुस्कुराहट से इस बात में सर हिलाया। जी जी चली अब लोग हम भी आते हैं। वहीं पर जिया और फरहाद नूर को उदास देखकर जल्दी से बोले। वो सब शाहजैन के कमरे में मौजूद थे। शाहजैन जो कोमा में का गया था, इसका इलाज अब उसके घर में किया जा रहा था। नूर शाहजैन को संभालती थी। इसकी हालत काफी बेहतर हो गई थी। नूर पहले दिन से ही इसका बहुत ख्याल रखती थी। शाहजैन चाचू हैं ये आपके सबसे अच्छे प्यारे चाचू, जल्दी से ठीक हो जाएं चाचू, फिर हमें घुमाने लेके जाएंगे पीना चाचू। शामीर जो कि कुछ ऐसी बातें अपने बच्चों को देखकर कर रहा था। शाहजैन अब तो ठीक हो जाओ ना प्लीज, देखो मैं कितना अकेला हो गया हूं तुम्हारे बगैर, तुम इस तरह से खामोश मुझे अच्छे नहीं लगते। नूर को भी अकेला कर दिया है तुमने। वो नम आंखों से इससे बातों में मसरूफ था। शाहजैन की आंखों से आंसू निकल रहे थे। अरे मेरे भाई रुक क्यों रहे हो तुम, ठेका हो जाओ कि जल्द खुशी का मौका है, देखो बच्चों को देखो कितने प्यारे हैं ना, तुम्हारे भी होंगे ऐसे ही, फिर मैं भी चाचू बन जाऊंगा। शामीर शाहजैन से बिल्कुल बच्चों की तरह बातें कर रहा था। चली भाई सूप आ गया है, शाहजैन सूप पी लें शाबाश। नूर जो के ओके के कमरे में दाखिल हुई थी। शामीर उठकर सोफे पर जा बैठा था, जबकि जिया और फरहाद तो लड़ रहे थे कि बेबी में उठाओगा इस बात पर। नूर शाहजैन कर सूप पिलाने लगी। आप ही देखें ये तो रो रहा है शामीर भाई, इसे क्या हो गया? फरहाद बोला तो शामीर उसका खराब सा मुंह बना हुआ देखकर हंसने लगा। हा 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 हा, परेशान ना हो बच्चे, उन्हें भूख लगी है, चिल्लू हया के पास ले चली उन्हें। जिया भी फरहाद को देखकर हंसने लगी।
नूर उन लोगों की ओटपिटन बातें सुनकर मुस्कुराए बगैर ना रह सकी। रात में सब ने साथ मिलकर खाना खाया। नूर जब से शाहजैन बीमार हुआ था खाना अपने कमरे में इसके साथ ही खाती थी। दिन गुजर रहे थे, नूर हर वक्त मसरूफ रहती थी शाहजैन की देखभाल में। हया और शाहमीर भी हर वक्त बच्चों में मसरूफ रहते थे। हया हया कहाँ हो यार, तुम कब से ढूंढ रही थी? हया जो कि नूर के कमरे में सकीना बेगम और बाकी सब के साथ बैठी थी। क्या हुआ शामीर बेटा, चला क्यों रहे हो? सकीना बेगम बोले, मामा आज कुछ गेस्ट इनोटेड हैं, घर पर बिजनेस पार्टनर हैं वो और उनकी वाइफ, तो प्लीज कुछ अच्छा सा बनवा ले। नूर और हया तो शामीर के मुंह की तरफ देख रही थी। अच्छा तो इसमें इतना शोर मचाने की क्या जरूरत शामीर भाई, वो हंसने लगी। वो इर्तजा शाहजैन और मेरा स्कूल फ्रेंड और काफी अच्छा दोस्त रह चुका है। वो और उसकी वाइफ बस कुछ ही देर में आते होगे, टाइम कम है तभी शोर मचा रहा हूं भाई। चली फिर अब बच्चे संभाले में जाती हूँ खाना बनवाने, हया शरारत से बोली तो नूर और सकीना बेगम ने इसकी बात पर कहकहा लगाया। हया क्यों तंग कर रही हो मेरे मासूम से भाई को, तुम अल्लाह ना करो, बेचारे पहले ही बड़े परेशान लग रहे। शाहजैन तो सो रहे हैं, अब लोग बैठे में देखती हूँ खाना वगैरह, ये कहते हुए वो बाहर की जानिब बढ़ गई। डिनर पर वो सब मौजूद थे। शामीर के काफी इसरार पर नूर भी उनके साथ आ बैठी थी। शाहजैन को खाना खुलाकर अब वो सब बैठे खाने में मसरूफ थे। बच्चों को हया ने बड़ी मुश्किल से सिलाया था ताकि सुकून से मेहमानों के पास बैठ सके। इर्तजा तो काफी खुश अखलाक था और काफी अच्छा इंसान लग रहा था, मगर उसकी बीवी फरवा काफी अजीब ही थी। नूर भाभी शाहजैन की तबीयत कैसी है? अब इर्तुज़ की बात पर नूर ने जवाब दिया, बस भाई अब दुआ करें अल्लाह उन्हें जल्द सेहतयाब करे। ओहो कैसे रह लेती हो नूर तुम ऐसे शख्स के साथ, कोफ्त नहीं होती तुम्हें, छोड़ दो तुम शाहजैन को, क्या पत्ता वो ठीक हो भी आना, कैसे गुजारोगी सारी जिंदगी का सवाल है, अच्छी बिजली लड़की हो तुम्हें तो कोई भी मिल जाएगा। फरवा का बोला हुआ ये जुमला नूर के दिल पे जा लगा था, बल्कि वहां बैठे सभी लोगों को नागवार गुजरा था। शाहजैन मेरे शौहर हैं, मेरी मोहब्बत हैं, मैं उन्हें नहीं छोड़ सकती और हाँ मैं हर मुश्किल वक्त में उनके साथ हूँ, मैं रह सकती हूँ तो सिर्फ उनके साथ, उनके बगैर तो शायद मैं रह भी ना सकूं। और रही बात ठीक होने ना होने की, तो अब कैसे कह सकती हैं वो ठीक नहीं हो सकते, ये फैसला तो अल्लाह के हाथ में है और मुझे यकीन है कि वो ज़रूर ठीक हो जाएगी। चली अब मैं चलती हूँ, शाहजैन उठ गए होंगे, वो वहां से उठकर जा चुकी थी। बाकी का डिनर खामोशी से किया गया था। नमाज पढ़ने के बाद वो अब शाहजैन के पास आ बैठी थी। रोज वो यूं ही घंटों बैठी उसके पास बातें करती थी।
शाहजैन आप कहते थे ना कि आप मुझसे मोहब्बत करते हैं, मैं कभी आपको जवाब नहीं देती थी, मैंने हमेशा आपको इग्नोर किया। देखें अब तो मुझे अब से मोहब्बत हो गई है, बेपनाह मोहब्बत, अब आप मेरी सुनते ही नहीं, मैं घंटों बातें करती हूँ, अब से आप जवाब ही नहीं देते। आप भी ऐसा करेंगे मेरे साथ, मुझसे बदला ले रहे हैं। अब शाहजैन वो रो रही थी। देखें मैं आपके बगैर नहीं रह सकती, अब तो सब लोगों की उम्मीद ही खत्म होती जा रही है। मगर शाहजैन मुझे यकीन है अब ठीक हो जाएंगे, एक दिन बिल्कुल ठीक हो जाएंगे, बिल्कुल पहले जैसे, अपनी नूर के लिए ही ठीक हो जाए। देखें मैं अब आपको और इस तरह नहीं देख सकती। मैं चाहती हम भी खुश रहे, मैं आपको हर वो खुशी दूं जिससे मैंने आपको महरूम रखा। शाहजैन मैं आपसे बहुत मोहब्बत करती हूं, कोई आपको कुछ भी कहे मुझसे बर्दाश्त नहीं होता। एक आप ही तो हैं मेरे पास, आप ही तो हैं मेरा सब कुछ, आपके बगैर मैं कुछ भी नहीं हूं। वो अब रोने लगी थी। अल्लाह जी प्लीज शाहजैन को ठीक कर दें, मेरे शाहजैन को ठीक कर दें। इसे अपने हाथ पे किसी का हाथ रखा हुआ महसूस हुआ, वो शाहजैन का था। इसने देखा शाहजैन, अब शाहजैन वो जोर से हंसी थी। अल्लाह जी वो खुशी से चलाई थी। शाहजैन के चेहरे पर मुस्कुराहट थी। डॉक्टर्स ने भी अब तो कह दिया था कि अगर उसका ख्याल रखा जाए तो वो जल्द से जल्द ठीक हो जाएगा। इन दिनों में नूर ने इसका बहुत ख्याल रखा था। तीन सालों बाद। उफ अल्लाह शाहजैन कब आएंगी, पहले ही इतना लेट हो गया है और जिशान भी इतना रो रहा है। शाहजैन भी ना हया और शामीर भाई तो जा भी चुके हैं कब के। अरे अरे मेरा बच्चा क्यों रो रहा है? वो कमरे में दाखिल हुआ था। आप ही की वजह से रो रहा है, आपका बच्चा पकड़ें इसे, अब चलें भी शाहजैन, पहले ही हम बहुत लेट हो गए हैं। नूर ने जिशान को शाहजैन को पकड़ाया। अरे अरे मुझे तैयार तो होने दो तुम। लड़कियां क्या सोचेंगी कैसा लड़का है, ऐसे ही उठ के आ गया। देखेंगी भी नहीं लड़कियां बाबा को पीना जीशो, शाहजैन शरारत से बोला। नूर ने गुस्सा से इसकी तरफ देखा, जाएं अब मैं नहीं जा रही तो कर लेते इन सारी लड़कियों से शादी, मुझसे ही क्यों की जाएं, जाके करें कोई पसंद। हाँ हाँ जा रहा हूं। शाहजैन के बच्चे उधर आए ना, जरा हिम्मत कैसे हुई अब की ऐसी बात करने की। हाई हा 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 हा। वो अब हंसा और हंसता चला गया। बहुत मजा आता है नूर तुम्हें तंग करने में। जाए मैं नहीं बोलती अब से बस। अच्छा सॉरी, अब नाराज ना हो, मजाक कर रहा था। अब के अलावा हम किसी को देखें इतनी हमारी हिम्मत कहाँ है ना जीशान बेटा, सच कहा ना बाबा ने। चुल्लू अब चली, लेट हो गया है बहुत। हाँ हाँ चुल्लू, मैं तो कब से कह रहा हूं, बस ये मेरी बीवी ही हमेशा लेट करवाती है। हा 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 हा। वो अब गाड़ी में बैठिए नूर के घर की तरफ रवाना थे। जिया और फरहाद की ढोलकी थी आज। गाड़ी में बैठे इसकी नजर सामने पड़े घरों पर पड़ी।
अगर ये शाहजैन ने मेरे लिए ले ही लिए हैं तो मुझे दिए क्यों नहीं अभी तक, वो सोच रही थी। इस यूं सोचता देख शाहजैन मुस्कुराया था, इसे पत्ता लग गया था कि वो क्या सोच रही है। जीशान बेटा आपकी मामा क्या सोच रही है, उन्हें बता दें कि ये गजरे बाबा ने अपनी जीएफ के लिए लिए हैं, उनके लिए नहीं। नूर उसकी बात है खामोश रही। उसकी खामोशी पर वो हंसा और बोला, अरे मेरी जान। इसने गाड़ी रोकी, गजरे उठा के नूर को पहनाए जो जीएफ नहीं है, तंग कर रहा था आपको, आपको सॉरी। वो ऐसे ही नूर को तंग करता था, जबकि नूर जानती थी कि इससे ज्यादा मोहब्बत वो किसी से कर ही नहीं सकता। मामा जीशान नहीं आया अभी तक। वसी ने आके हया से बोला, मुझे जीशान से खेलना है, कब आएगा वो मामा? बेटा अब बहना से खेलो, अभी आ जाएंगे वो भी। मैं आपके बाबा को बोलती हूँ कि चाचू को कॉल करें। हया और शामीर के हां दो जड़वा बेटियां कोई थीं, हरीम और हानम। लो आ गए चाचू, चुल्लू जाओ अब मुझे तंग ना करो। ढोलकी पर सब ने बहुत इंजॉय किया था। नूर तो वही रुक गई थी, जबकि हया के बच्चे बहुत शरारती थे, जिसकी वजह से वो लोग घर आ गए थे। आज फरहाद और जिया की बारात थी। नूर तो वही रुकी हुई थी, फरहाद को तंग करती रहती थी। फरहाद जिया दोनों ही बहुत खुश थे। शामीर अब अब संभालें बच्चों को, मुझे तैयार तो हो लेने दें, देखें कितना तंग कर रहे हैं ये मुझे। मामा मामा हमें भी लिपस्टिक लगाएं। शामीर वसी की बात सुनकर जोर जोर से हंसा था। मामा लगाएं बच्चों को लिपस्टिक, अब वो हया से कह रहा था। बेटा लड़के लिपस्टिक नहीं लगाते। अभी हानम और हरीम सो रही थीं, वरना वो पत्ता नहीं रूरू के पूरा घर सर पे उठा लेती। शामीर ले जाए ना उन्हें। चिल्लू आओ बच्चों, बाबा आज आपको आइसक्रीम खिलाएगी, आप लोगों की फेवरेट चिल्लू चिल्लू चलें। नूर जी अगर अब तैयार हो गई हों तो जीशान को उठा लें, अब मैं नमाज पढ़ आऊं, फिर मैंने भी तैयार होना है। शाहजैन जो कब से जीशान को उठा के बैठा था बोला, बस थोड़ी सी देर प्लीज। थोड़ी देर बाद वो सब हाल में मौजूद थे। जिया मारोन रंग की मैक्सी में बड़ी प्यारी लग रही थी। निकाह हो चुका था, सब बहुत खुश थे। अब उनका सबका एक फैमिली फोटो लिया गया जिसमें सब मौजूद थे। मोहब्बत अगर पाकीज़ा हो तो जरूर मिलती है। मोहब्बत करना गुनाह नहीं। मोहब्बत में नियत निकाह की रखो, अपने मोहब्बत को अपने इज्जत बनाओ। इज्जत का नाम ही मोहब्बत है। अगर आपको novel पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।